हेलो ऑल ऑफ you, कल हमने बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट का इंट्रोडक्शन पार्ट हमने डिस्कस किए थे। फिर हमने देखे थे कि कैश बुक और पासबुक में डिफरेंसेस जो आते वो क्यों आते, उनके क्यों क्या रीजन होते, क्या कॉजेज होते। तो अल्टीमेटली बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट क्या चीज होती बेटा, कि जो कैश बुक जो हम मेंटेन करते और पासबुक जो बैंक मेंटेन करता है, उन दोनों में डिफरेंस बैलेंसेस में आना नहीं चाहिए। मगर वो डिफरेंसेस आते तो उसको रिकंसाइल करने के लिए हम एक स्टेटमेंट बनाते, उसे कहते हैं बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। वो डिफरेंसेस क्यों आते वो भी हम लोगों ने कल बात किए थे। अब आप बोलेंगे सर ये आपके हाथ में क्या है, मैं बताता हूँ थोड़ी देर में क्या चीज़ है बेटा, अभी मेरी बात सुनो। तो हमने देखे थे कि जो डिफरेंसेस आते हैं हमारे, वो कौन से डिफरेंसेस होते, क्या रीजन होते, कल हम उसके बारे में बात किए थे हम लोगों ने। अब बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट एक स्टेटमेंट है जो कैश बुक और पासबुक में जो डिफरेंसेस आए उसको रिकंसाइल करके देता है कि क्यों डिफरेंसेस आए हैं बेटा। अब बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट जब हम बनाते हैं बेटा तो चार पॉसिबिलिटी होती है किस तरीके से उस क्वेश्चन को शुरू करना है, डिपेंड इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में कैसी दी हुई है। अब आप समझेंगे बेटा, यहाँ पे ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे कि कैसे हम बीआरएस बनाते, लॉजिकली हम जाएंगे, बहुत आसानी से चैप्टर हमारा हो जाएगा। अब मैं कहता हूं कि एक कस्टमर है हमारा, ये कस्टमर है, इसके बैंक में इसने पैसा जमा करा रखा है, ये बैंक है बेटा, ठीक है, ये बैंक है, इसने बैंक में पैसा जमा करा रखा है। अब ये मेंटेन करता है कैश बुक और बैंक बनाती है पासबुक बेटा। अब क्या चीज होती है कि हमने बैंक में पैसा जमा कराया बेटा, ये कस्टमर का बैंक में पैसा जमा है बेटा, बैंक में पैसा जमा है, तो इसके लिए क्या हो गया, डेबिट बैलेंस होगा, ये होगा इसके लिए डेबिट बैलेंस, क्योंकि इसके लिए क्या है बेटा, ये एसेट है, बैंक में पैसा जमा है। तो हो सकता है जब इंफॉर्मेशन हमको क्वेश्चन में दे तो स्टार्टिंग पॉइंट ये क्या हो गया आपका, debit balance as per cash book, debit balance as per cash book बेटा। तो हो सकता है स्टार्टिंग पॉइंट क्वेश्चन में हमको ये दे। तो ये जो कैश बुक कौन बनाता है बेटा, कैश बुक कौन बनाता है, ये कस्टमर क्या बनाता है, ये कैश बुक बनाता है बेटा, और बैंक क्या बना रहा है, पासबुक बना रहा है। ओके, अब क्वेश्चन में हो सकता है कि हमको उसने दिया debit balance as per cash book, उसने क्वेश्चन में हमको दिया, क्या दिया बेटा, debit balance as per cash book दिया। तो आप देखो यहाँ पे cash debit balance as per cash book मतलब हमारा पैसा बैंक में जमा है, एसेट के डेबिट बैलेंस होते बेटा। तो ये कैश बुक है, इसका डेबिट बैलेंस, और ये हमारा क्या हो गया, एसेट हो गई है। तो यहाँ पे क्या चीज होगी, यहाँ पे हमारी ये एसेट हुई हमारी, तो ये कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा बैंक में जो पैसा जमा वो क्या हो गया बेटा, एसेट हो गई। तो फिर भाई बैंक के लिए क्या हो गई वो लायबिलिटी। हम बोलते हैं कि बैंक, हमारा पैसा बैंक में जमा है तो हमें बैंक से पैसा लेना है तो हमारे लिए एसेट, तो बैंक को हमको पैसा देना है तो बैंक के लिए क्या हो गई बेटा, वो लायबिलिटी हो गई। ओके, अब हो सकता है कि स्टार्टिंग पॉइंट क्वेश्चन में हमको कुछ इस तरीके से दे वो बोले हमको क्वेश्चन में कि क्रेडिट बैलेंस, क्वेश्चन में क्या दिया बेटा उसने, अब हमारा पैसा बैंक में जमा नहीं है बेटा, बैंक से हमने शॉर्ट टर्म लोन लिए, ओवरड्राफ्ट ले रखे बेटा। What is overdraft? कि हमारे बैंक में उतना पैसा जमा ही नहीं बेटा, लेकिन तो भी हम बैंक हमको फैसिलिटी देती कि आपके अकाउंट में पैसा नहीं है तो भी आप ज्यादा विड्रॉ कर सकते हो। ऑब्वियसली बैंक उस पर हम पे इंटरेस्ट चार्ज करती है। अब हमने बैंक से ले रखे बेटा, तो कैश बुक में हमारा क्रेडिट बैलेंस आएगा। क्रेडिट बैलेंस क्यों? क्योंकि हमने पैसा ले रखे, ये हमारे लिए क्या है बेटा, लाइबिलिटी है। ये हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी। हमने पैसा ले रखे, हमको रीपे देना है, we are liable to pay, we are liable to pay. तो हो सकता है स्टार्टिंग पॉइंट आपको ये ऐसा दे, लाइबिलिटी हमारे हिसाब से। अगर हमारे लिए लाइबिलिटी बेटा हमको बैंक को देना है तो बैंक को हमसे लेना है बेटा, तो यहाँ पे हमारे लिए फिर हम बैंक को अगर हमसे लेना तो उसके लिए क्या हो जाएगी, एसेट हो जाएगी। उसी तरह ये स्टार्टिंग पॉइंट एक पॉसिबिलिटी है बेटा कि वो हमको कहे, ये फर्स्ट वाला जो ऊपर लिखा हुआ एक पॉसिबिलिटी है कि हमारा बैंक में पैसा जमा है, debit balance as per cash book. दूसरा बैंक से हमने लिए credit balance as per cash book, तो हमारे लिए क्या हो जाती है बेटा, एक इसमें एसेट और एक इसमें क्या है, लाइबिलिटी। अब हमारे लिए एसेट है तो बैंक के लिए लाइबिलिटी, अगर हमारे लिए लाइबिलिटी तो बैंक के लिए एसेट। अब तीसरी चीज पे मैं आता हूं बेटा, कभी क्वेश्चन में debit balance as per passbook, बड़ा सोच समझ के समय कहना बेटा। Debit balance as per passbook का मतलब क्या होता है कि बैंक को हमसे लेना है। डेबिट बैलेंस मतलब, मतलब राइट टू रिसीव, मगर एज पर क्या बोला है बेटा उसने यहाँ पे, एज पर क्या बोला उसने, पासबुक बोला बेटा। एज पर क्या बोला उसने, पासबुक बोला है, मतलब बैंक को हमसे लेने का है बेटा, बैंक को हमसे लेने का है बेटा। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा डेबिट बैलेंस, ये पासबुक वाली, तो बेटा डेबिट बैलेंस ये हमको दिया बेटा। अब बैंक को हमसे लेना है बेटा, तो आप मेरे को बताओ अगर बैंक को हमसे लेना है तो किसके लिए एसेट हुई, बैंक के लिए एसेट हुई ना, उसको हमसे लेना। तो स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है ये दिया एसेट, तो ये अगर दिया बैंक के लिए एसेट है बेटा, तो हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी। हमारे लिए क्या होगी बेटा, लाइबिलिटी। ओके, अब ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे बेटा यहाँ पे, ठीक है। अब स्टार्टिंग पॉइंट या तो फिर एक सेकंड, हाँ स्टार्टिंग पॉइंट या आप ये भी क्वेश्चन में दे सकते हैं, ये तीसरी स्टार्टिंग पॉइंट आपको हमको दे सकता है, ठीक है। अब चौथी की बात करता हूं, उसने हमको बोला बेटा credit balance as per passbook, मतलब ये credit balance as per passbook, तो यहाँ पे उसने दिया क्रेडिट बैलेंस। अब मेरे को बताओ what is credit balance as per passbook, passbook के हिसाब से कौन सा बैलेंस है बेटा, क्रेडिट बैलेंस है बेटा। तो बैंक को हमको देना है, क्रेडिट बैलेंस है ना, credit balance as per passbook मतलब बैंक को हमको देना है, क्योंकि पासबुक कौन मेंटेन करता है, बैंक। तो बैंक के लिए बेटा ये लाइबिलिटी है, तो फिर हमारे लिए क्या हो गई बेटा, वो एसेट हो गई। तो स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है ये थे। अब हो सकता है कि स्टार्टिंग पॉइंट चार पॉसिबिलिटी जो क्वेश्चन में दे बेटा, वो हो सकता है कि debit balance as per cash book. अब मेरे को आप कस्टमर के नजरिए से सोचो बेटा, कस्टमर के नजरिए से सोचो, ये चार पॉइंट या debit balance as per cash book का मतलब क्या होता है बेटा? Debit balance as per cash book का मतलब होता है कि हमारा पैसा बैंक में जमा है तो हमारे लिए क्या होगी बेटा, वो एसेट होगी। अब आप देखो यहाँ पे ध्यान से बेटा, ये debit balance as per cash book ये बैंक हमारे कस्टमर के लिए एसेट हो गई बेटा। लेकिन वहीं अगर वो बोलता है कि credit balance as per passbook, मतलब बैंक कह रहा है कि उसको हमको देना है, वो भी हमारे लिए एसेट है क्योंकि बैंक को हमें देना है तो हमें उससे लेना है। तो कस्टमर के नजरिए से देखो तो ये पहला और ये चौथा, कस्टमर के नजरिए से देखो बेटा, पहला और चौथा जो पॉइंट है हमारे लिए फेवरेबल है। अब आप बोलेंगे सर ये फेवरेबल कैसा हुआ आपके लिए? फेवरेबल हुआ हमारे लिए। ये कैसे फेवरेबल हुआ बेटा, क्यों फेवरेबल हुआ? क्योंकि मैं पहले पॉइंट में कस्टमर के नजरिए से सोचो, ये कस्टमर खड़ा, अपन कस्टमर है बेटा, इसके नजरिए से सोचो। मैं कहता हूं पहले पॉइंट में debit balance as per cash book, मुझे बैंक से पैसा लेना है, मेरा पैसा वहां जमा है, तो मेरे लिए क्या हुई, एसेट। ये पॉइंट में कहता है वो बेटा यहाँ पे कि बैंक को मुझे पैसा देना है बेटा, अगर ये पासबुक मतलब बैंक मेंटेन कर रहा है तो बैंक को मुझे पैसा देना है, तो मेरे लिए तो एसेट हो गई, मतलब मुझे उससे लेना है। तो स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है कि वो ऐसा दे debit balance as per cash book और क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक, इस तरीके से आपको हो सकता है स्टार्टिंग पॉइंट दे। अब एक चीज और हो सकती है बेटा, अब यहाँ पे आपकी, ओहो ओके, एक चीज ये हो सकती है बेटा आपको कि क्वेश्चन में वो आपको दे credit balance as per cash book, बड़े अच्छे से समझना बेटा, credit balance as per cash book की अगर मैं बात करूं बेटा तो यहां पर क्या होगा हमारा कि credit balance as per cash book मतलब हमने बैंक से पैसा ज्यादा लिए, हमारे लिए क्या है बेटा, लाइबिलिटी। तो कस्टमर के लिए ये क्या हो जाएगा बेटा, अनफेवरेबल, अनफेवरेबल हो जाएगा, इसको अनफेवरेबल कहते हैं, ठीक है। या बैंक कहता है कि डेबिट बैलेंस इस पर पासबुक, मतलब बैंक कह रहा है कि उसको हमसे लेना है, उसको हमसे लेना है, मतलब हमको उसको देना है, तो ये भी हमारे लिए क्या हो जाएगा बेटा, अनफेवरेबल। अब इस चीज को अच्छे से समझना बेटा, इस चीज को अच्छे से समझना। तो क्वेश्चन की शुरुआत, जब क्वेश्चन शुरू होगा तो चार पॉसिबिलिटी हो सकती है। वो दे debit balance as per cash book, तो वो क्या होता है बेटा, फेवरेबल, क्योंकि हमको बैंक से लेना है। और अगर वो बोले कि क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक, अगर वो बोले तो वो भी हमारे लिए फेवरेबल है, क्यों? क्योंकि बैंक को हमको देना है, मतलब हमको उससे लेना है। तो ये फेवरेबल अनफेवरेबल जो भी मैं कह रहा हूं बेटा, ये किसके नजरिए से कह रहा हूं मैं, कस्टमर के नजरिए से कह रहा हूं। तो हमारे लिए जो, हमारे लिए देखो मैंने जो ये एसेट यहाँ पे जो कस्टमर के लिए जो दो एसेट लिखा हूं बेटा, वो दोनों हमारे लिए फेवरेबल है। और जो मैंने यहाँ पे लाइबिलिटी लिखा हूं बेटा दो, वो हमारे लिए क्या है बेटा, ये जो लाइबिलिटी लिखा हूं मैंने वो हमारे लिए क्या है, अनफेवरेबल है, ठीक है। तो टर्म यूज करते हैं फेवरेबल और अनफेवरेबल। तो अब इसको सॉल्व कैसे करना, क्योंकि क्वेश्चन में आपको जब एक तरह का कोई बैलेंस दिया है, क्योंकि अल्टीमेटली बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट क्या चीज होती है बेटा, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट एक वो चीज होती है जिसमें कैश बुक और पासबुक में जो डिफरेंस हुए उसको रिकंसाइल करके देना, उसको रिकंसाइल करके देना। तो आपको क्वेश्चन में हो सकता है बेटा कि चारों में से पहले तो कोई एक ही चीज है, सपोज डेबिट बैलेंस इस पर कैश बुक दिया है, बैलेंस इस पर कैश बुक दिया है, तो हमको क्या निकालना पड़ेगा बेटा, बैलेंस इस पर कैश बुक दिया है तो जो डिफरेंसेस क्यों कॉजेस दिया रहेगा क्वेश्चन में उसको हम रिकंसाइल करेंगे और फिर हमको वहां पे देखेंगे हम कि बैलेंस इस पर पासबुक क्या है। अगर बैलेंस इस पर पासबुक दिया है तो फिर हम कैलकुलेट करेंगे बैलेंस इस पर कैश बुक कितना आएगा। तो अल्टीमेटली कैश बुक का बैलेंस दिया है और रिकंसाइल करेंगे तो क्या आ जाएगा बैलेंस इस पर पासबुक। अगर पासबुक का दिया है और रिकंसाइल करते जाएंगे तो फिर बैलेंस इस पर क्या आ जाएगा बेटा, कैश बुक आ जाएगा। तो अल्टीमेटली दोनों के जो बैलेंसेस है उन दोनों के बैलेंसेस में डिफरेंस क्यों आ रहे उसको हमें रिकंसाइल करके देना रहेगा, उसे हम कहते हैं बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट बेटा। अब यहाँ पे समझना, ये जो मैंने फेवरेबल अनफेवरेबल लिखा हूं that is from customer point of view. Obviously जो एसेट वाले पॉइंट है आप ये दो देखोगे, एसेट ये उसके लिए फेवरेबल है, जो लाइबिलिटी वाले उसके लिए क्या है, अनफेवरेबल। आप खुद सोचो, मैं कस्टमर हूं बेटा, आप बैंक हो, मैं कहता हूं मेरी बुक में डेबिट बैलेंस इस पर कैश बुक, तो मेरे लिए फेवरेबल है क्योंकि मुझे आपसे पैसा लेना है। मैं कहता हूं क्रेडिट बैलेंस इस पर कैश बुक, क्रेडिट मतलब लाइबल टू पे, तो मेरे बीच में लाइबिलिटी आ रही है, क्रेडिट बैलेंस आ रहा है बेटा, I am liable to pay, तो मेरे लिए क्या है वो अनफेवरेबल लाइबिलिटी होगी। तीसरे इस पे डेबिट बैलेंस पर पासबुक, मतलब आपके नजरिए से आप बैंक हो तो आप डेबिट बैलेंस, आपके बुक में डेबिट बैलेंस मतलब आपको मुझसे लेना है बेटा, जब आपको मुझसे लेना है बेटा तो वो मेरे लिए लाइबिलिटी होगी, इसका मतलब मुझे आपको देना है तो मेरे लिए क्या होगी बेटा, लाइबिलिटी। चौथे केस में देखो बेटा डेबिट क्रेडिट बैलेंस पर पासबुक, आप कहते हो कि आपको मुझे देना है तो मेरे लिए एसेट हो गई, अगर आपको मुझे देना है तो मुझे आपसे लेना है तो मेरे लिए क्या होगी, एसेट। तो जो एसेट वाले पॉइंट है पहला और चौथा वो मेरे लिए फेवरेबल हो गया क्योंकि वहां पे पैसे आने, राइट टू रिसीव है। और सेकेंड और third I am liable to pay है, वहां पे I am liable to pay. अब जब भी आप क्वेश्चन हम पढ़ेंगे बेटा, हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हर क्वेश्चन में देगा कि चारों में से कौन सी चीज स्टार्टिंग पॉइंट रहेंगी। स्टार्टिंग पॉइंट हमको बहुत अच्छे से क्वेश्चन में देखना रहेगा कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या है हमारा। स्टार्टिंग पॉइंट चारों में से हमारा कौन सा स्टार्टिंग पॉइंट है बेटा, तो चारों में से हमको कौन सा दिया हुआ है क्वेश्चन में वो हमको ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि उसके बेसिस पे वो क्वेश्चन सॉल्व होगा। कैसे सॉल्व होगा अभी मैं आप पे दो मिनट में बात करूंगा बेटा, ठीक है।
अब देखेंगे यहाँ पे मेरी बात को अभी ध्यान से सुनते जाना बेटा, ठीक है। अब मेरी बात यहाँ पे ध्यान से देखो, एक और चीज लिख लो बेटा यहाँ पे, या आपने कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रहा हूँ, ये मेरे लिए एसेट, ये मेरी लायबिलिटी, ये कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर यहाँ पर क्रेडिट बैलेंस एज पर आपका यहाँ पे, या आपका आ रहा है credit balance as per passbook आ रहा है बेटा, तो बैंक हमको कह रहा है कि उसको हमको देना है बेटा। तो कस्टमर के नजरिए से मैंने एसेट और लायबिलिटी लिखा, जो हमारे लिए एसेट तो फिर बैंक के लिए लायबिलिटी, जो हमारे लिए लायबिलिटी वो बैंक के लिए एसेट बेटा, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो बेटा यहाँ पे। अब क्या हो रहा है यहाँ पे बच्चों कि क्वेश्चन जब हम पढ़ते तो कई बार ऐसे वर्ड यूज होते हैं वहां पे। कैसे वर्ड यूज होते हैं बेटा, ध्यान से सुनो यहाँ पे, ठीक है। डिपॉजिट विद बैंक, बैंक में पैसा जमा है, बैंक में पैसा जमा है, तो एज पर कैश बुक बताओ बेटा हमारे लिए क्या हो गई, वो एसेट हो गई ना, बैंक में पैसा जमा है तो हमारे लिए एसेट, तो बैंक के लिए क्या होगी बेटा, वो लायबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। अगर कहता है कि बैलेंस विथ बैंक या कैश विथ बैंक, ऐसे वर्ड यूज करता है, मतलब हमारा पैसा बैंक में जमा, तो हमारे लिए एसेट, बैंक के लिए लायबिलिटी। लेकिन ऐसे वर्ड यूज किया overdraft balance, loan balance, excess withdrawn, मतलब हमने ज्यादा पैसा बैंक से लिए, ओडी फैसिलिटी लेके रखे, तो हमारे लिए लायबिलिटी, तो फिर बैंक के लिए क्या हो जाएंगी बेटा, एसेट हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे वर्डिंग यूज होता है। तो हमको क्वेश्चन में ये बड़े अच्छे से पहचान लिखना नहीं, आपके नोट्स में है प्रिंटेड, हमको ये पहचानना रहेगा बेटा कि क्वेश्चन की शुरुआत कैसी हो रही है, ये चारों में से कौन सा पॉइंट आ रहा है वो हमको समझना जरूरी रहेगा, और फिर हम रिकंसाइल करेंगे। ओके, अब ये जो पॉइंट मैं लिख रहा हूँ ये आपने आपके नोट्स में लिख लेना बेटा कहीं पे। आपको ये देखना रहेगा बेटा कि स्टार्टिंग पॉइंट, इसको कहीं ड्रॉ कर लेना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पता है ये जो मैं अभी चार्ट ड्रॉ करूंगा इसी के बेसिस पे पूरा चैप्टर है बेटा, इसी के बेसिस पे पूरा का पूरा चैप्टर हमारा रहने वाला है। बड़ा सिंपल है बेटा, ध्यान से सुनना। स्टार्टिंग पॉइंट हमको क्वेश्चन में कैसा दिया है उसने, अगर वो कहता है बेटा स्टार्टिंग पॉइंट कैसा दिया है, अगर क्वेश्चन में डेबिट बैलेंस से स्टार्टिंग पॉइंट दिया है, अब आप कहोगे सर डेबिट बैलेंस का मतलब क्या, और हो सकता है क्वेश्चन की शुरुआत क्रेडिट बैलेंस से हमको दे। अब मेरे को बताओ बेटा ये डेबिट बैलेंस तो भाई कैश बुक का या पासबुक किसका हो सकता है बेटा, वो डेबिट बैलेंस जो है आपका, या तो फिर बेटा वो ऐसा दिया उसने क्वेश्चन में डेबिट बैलेंस, मैं ऐसा लिख ले रहा हूं बेटा, debit balance as per cash book, starting point ऐसा दिया है बेटा, debit balance as per cash book, या तो फिर उसने दिया है debit balance, debit balance as per passbook, या ऐसा दे सकता है बेटा debit balance as per cash book और debit balance as per passbook. बहुत ध्यान से सुनना बेटा मेरी बात को, ठीक है। और या तो फिर ये क्रेडिट बैलेंसेस दिया तो किसका क्रेडिट बैलेंस दिया है, वो क्रेडिट बैलेंस हो सकता है बेटा आपका, क्रेडिट बैलेंस हो सकता है आपका credit balance, credit balance as per cash book, ऐसा दे सकता है बेटा क्वेश्चन में, या दे सकता है हमको credit balance as per as per passbook, credit balance as per passbook. मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, अभी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, पूरे चैप्टर का जो अभी चार्ट मैं बना रहा हूं इसी पे खेल है, पूरे चैप्टर इसी पे खेल है बेटा। इतना सिंपल है, लोग इतने फॉर्मेट इसे याद करते, कुछ भी रटने की कुछ जरूरत ही नहीं, इस फॉर्मेट वॉर्मेट कुछ नहीं बेटा। आपके नोट्स में ना मैंने यहाँ पे दे रखा हूँ, ये आपके नोट्स में प्रिंटेड है बेटा, इस पे मैं आऊंगा अभी। ये नोट्स में प्रिंटेड एड लेस, ये ना लोग याद करते बैठते, इसको याद करने का कुछ भी नहीं बेटा, याद करोगे गड़बड़ कर दोगे बेटा। वो बस आप देखने के लिए आप एक बार देख सकते हो उसको, अदरवाइज आपको बेसिकली मैं जो यहाँ पे तरीका बता रहा हूँ उस तरीके से चलना है, पूरे क्वेश्चन हमारे आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। ये स्टार्टिंग पॉइंट हमको देखना है कि क्वेश्चन का जो स्टार्टिंग पॉइंट है बेटा वो कैसा दिया है। वो चार पॉसिबिलिटी हो सकती है, डेबिट बैलेंस इस पर कैश बुक या डेबिट बैलेंस इस पर passbook, credit balance इस पर कैश बुक या क्रेडिट बैलेंस इस पर पासबुक, ये दे सकता है। अब क्या होगा बेटा, जब भी उसने हमें ये दिया, जब भी उसने या तो ये पॉसिबिलिटी होगी या तो ये पॉसिबिलिटी होगी, है ना। जब भी ये दिया उसने तो हमको एक चीज ख्याल रखना है बेटा, यहां पे आप लिख लो इंक्रीज, इंक्रीज और यहां पे लिखो बेटा डिक्रीज, इंक्रीज और क्या लिखे हमने डिक्रीज, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना बेटा, हमेशा ख्याल रखना बेटा, एक रूल अकाउंट में होता है, डेबिट, मैंने अकाउंटिंग प्रोसेस में बताया था, डेबिट डेबिट प्लस होता है हमेशा बेटा, क्रेडिट क्रेडिट भी प्लस होता है, डेबिट क्रेडिट माइनस होता है या क्रेडिट डेबिट माइनस होता है। सिंपल मैथ्स की इक्वेशन है बेटा, डेबिट डेबिट प्लस होगा, प्लस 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 होता है, है ना। तो यहाँ पे debit debit plus, credit credit भी प्लस होता है, डेबिट क्रेडिट माइनस या क्रेडिट और डेबिट क्या होगा माइनस। सिंपल मैथ्स की इक्वेशन है बेटा, ठीक है। अब मैं कहता हूं बेटा यहाँ पे ये कौन सा बैलेंस है बेटा हमारा, यहाँ पे पहले इसको लिख लो आप, ये ऐड ये लेस, मैं बताता हूँ क्या कर रहा हूँ, आप लिख लो बस अभी दो मिनट, ठीक है। यहाँ पे आप लिखोगे इंक्रीज, आप लिख लो फिर मैं समझाऊंगा बेटा अभी आपको, डिक्रीज, यहाँ पे मैंने लिखा लेस, यहाँ पे लिखा मैंने ऐड। ये जो खेल है ना बेटा, ये चैप्टर का पूरा यही खेल है, ये जो मैं अभी यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ यही पूरे चैप्टर का खेल है बेटा। इसी के बेसिस पे चार्ट पे हमारा पूरा चैप्टर होने वाला है, बस इतने पे, हाँ इतने पे बस, कोई जरूरत नहीं कोई चीज वो याद करते, कोई याद नहीं करना बेटा। सिंपल चीज ख्याल रखना बेटा, ये देखो यहाँ पे बच्चों क्या है डेबिट, बहुत बेसिक चीज ख्याल रखना, ये क्या है बेटा डेबिट बैलेंस, हमेशा याद रखना बेटा डेबिट डेबिट ऐड होता है। तो मैंने यहाँ पे ऐड what it increase और डिक्रीज मैं दो मिनट में बात करूंगा, अभी मेरी बात पे ध्यान सुनेंगे, उसको अभी इग्नोर करो, इंक्रीज डिक्रीज मेरी बात सुनो। ये डेबिट है बेटा, डेबिट डेबिट ऐड होता है, तो मैंने कहा कि सर यहां पर मैं इसको लिख देता हूं इस तरीके से, मैं यहाँ पे इसको लिख देता हूँ इस तरीके से, ये मैंने किया डेबिट। मैंने कहा डेबिट डेबिट क्या होता है बेटा, ऐड होता है। तो ये देखो ये रहा डेबिट बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस आपका डेबिट है बेटा, स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट है, और आप अगर डेबिट कर रहे हो तो क्या करोगे आप, ऐड हो रहा है, ठीक है। अगर आपका स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट है और आप अगर क्रेडिट करते हो, आप अगर क्रेडिट करते हो तो स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट है बेटा, आप उसको क्रेडिट कर रहे हो तो क्या हो जाएगा, वो लेस हो जाएगा। उसी तरह स्टार्टिंग पॉइंट क्रेडिट है बेटा और आपने क्रेडिट करे तो ऐड होगा, मतलब यहाँ पे आपने तो फिर क्रेडिट करे तो क्या होगा बेटा, ऐड होगा। स्टार्टिंग पॉइंट बेटा आपका क्रेडिट है, क्रेडिट, और आपने अगर डेबिट करे तो आपका क्या होगा बेटा, वो यहाँ पे लेस होगा। तो आपने जो ये चार आइटम लिखी हो बेटा, इसको इसको ख्याल रखो। एक है ये ऐड, लेस, लेस और ये ऐड। बहुत सिंपल सी चीज है सर, दो तरीके हैं सॉल्व करने के बेटा। एक होता है, मैं आपको दोनों तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, कुछ भी नहीं उसमें। एक है बेटा डेबिट और क्रेडिट पैटर्न से आप सॉल्व करो, और एक होता है बेटा ऐड और लेस वाले पैटर्न से सॉल्व करो। अब कौन से पैटर्न से करना, ऊपर के चार्ट को फिर से हम डिस्कस करेंगे, दो मिनट पेशेंस रखना बेटा। तो कौन से पैटर्न से करूं, डेबिट क्रेडिट पैटर्न से करूं कि ऐड और लेस वाले पैटर्न से करूं बेटा? देखो कैसा होता है कि मैं पर्सनली प्रेफर करता हूं डेबिट और क्रेडिट वाला पैटर्न, ये पैटर्न मेरे को ज्यादा अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि डेबिट क्रेडिट से अकाउंटिंग बेहतर हो, समझ में आती बेटा। लेकिन इंस्टीट्यूट जो है मैक्सिमम लोग ऐड और लेस से करते बेटा। इंस्टीट्यूट के आप अगर सजेस्टेड देखो, मटेरियल में देखो या आरटीपी में एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस आते हैं जब वो सजेस्टेड देते, वो लोग ऐड और लेस से ही कर रहे हैं। किससे कर रहे हैं? ऐड और लेस। इसीलिए मैं भी आपको क्वेश्चन ऐड और लेस से कराऊंगा, लेकिन पर्सनली मैं प्रेफर ये वाला करता हूँ, डेबिट और क्रेडिट। लेकिन ऐसा बहुत चेंज नहीं बेटा, अपन ने ऐसा रिजिड नहीं रहना, अपन ऐड और लेस से ही करेंगे। लेकिन मैं आपको एक तरीका सिखाऊंगा, आप वो ऐड और लेस वाले को, को सॉल्यूशन को देखकर आप बोल देंगे डेबिट क्रेडिट से ऐसा होगा करके, ठीक है। तो कैसा होगा, अपन ऐड लेस से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इंस्टीट्यूट भी अपने सजेस्टेड में ऐड और लेस से करती है, मटेरियल में भी ऐड और लेस से दिए, इसीलिए कर रहे हैं। अब बड़ी सिंपल सी चीज है बेटा, ये जो मैंने लिखा हूं यहाँ पे इंक्रीज और डिक्रीज क्या है, व्हाट इज इंक्रीज और डिक्रीज, उस पर थोड़ी देर बाद हम बात करेंगे। लेकिन आप ये समझना ये ऐड क्यों हुआ बेटा, डेबिट डेबिट ऐड होता है, डेबिट क्रेडिट लेस होता है, क्रेडिट क्रेडिट ऐड होगा, क्रेडिट और डेबिट लेस होगा। सिंपल मैथ्स है बेटा, सिंपल मैथ्स है, प्लस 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 हो रहा है, प्लस माइनस माइनस हो रहा है, बस वो चीज है, माइनस प्लस माइनस हो रहा है, वो चीज है यहाँ पे। तो आपका ये debit debit add, debit credit less, credit credit add, credit debit less, simple सा रूल है बेटा। अब देखो आपने, अगर हमारे ऊपर है कि हम कैसे सॉल्व करते हैं, डेबिट क्रेडिट सॉल्व, सॉल्व करते, डेबिट क्रेडिट करो कि क्रेडिट डेबिट करो, सॉरी डेबिट क्रेडिट से करो कि एड लेस से करो, किससे करना है? तो मैं आपको ऐड और लेस से सिखा रहा हूं। तो ये ऐड और लेस से बेटा देखा जाए तो ये वाला है, ये ऐड और लेस, इससे सिखा रहा हूं ऐड और लेस। डेबिट क्रेडिट करूं तो ये डेबिट क्रेडिट, लेकिन मैं ऐड और लेस से ही आपको अभी सिखाता हूं और आपको उसी क्वेश्चन को सॉल्व करे बाद मैं आपको डेबिट क्रेडिट से भी बता दूंगा। बड़ा सिंपल होता है बेटा, ठीक है।
अब आप बोलेंगे सर बस आपको हर कोई व्हाट इज इंक्रीज और डिक्रीज, अभी हम थोड़ी देर में उसके बारे में बात करेंगे बेटा। हर क्वेश्चन में इसको ड्रॉ कर लेना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, बस इसी के बेसिस पे बेटा, इसी के बेसिस पे देखो। और क्या होता है आप अगर देखोगे जब भी मैंने यहाँ पे डेबिट बैलेंस लिखा हूं, मेरी बात पे ध्यान से सुनना बेटा, स्टार्टिंग पॉइंट जब भी मैंने यहाँ पर बेटा डेबिट और क्रेडिट, ये स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट बैलेंस और ये क्रेडिट, ये स्टार्टिंग पॉइंट लिखा हो बेटा मैंने, तो जब भी स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट बैलेंस लिखो तो आपने देखिए बेटा डेबिट बैलेंस इस पर कैश बुक और डेबिट बैलेंस इस पर पासबुक, उसका ट्रीट जो भी हम ट्रीटमेंट करेंगे ना वो दोनों पैटर्न में यहाँ पे सेम रूल हो रहा है, डेबिट डेबिट, क्योंकि बैलेंस स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट है बेटा, यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट क्या है क्रेडिट। अब देखो यहाँ पे आपके जो नोट्स में दिया, आप देखो यहाँ पे बेटा ये दिख रहा है आपको डेबिट, ये हाईलाइट किया मैंने डेबिट, ठीक है, और ये डेबिट बेटा, तो ये डेबिट बैलेंस एज पर क्या है कैश बुक, ये डेबिट बैलेंस एज पर क्या है पासबुक। अब इनके आंसर देखो बेटा, इनके आंसर्स देखो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे बहुत सारे आइटम्स आ रही थी, उसका ट्रीटमेंट दिया आपको। अब उसका देखना यहाँ पे आंसर, अगर ये सब्सट्रैक्ट है तो ये भी सब्सट्रैक्ट है, ये ऐड है तो ये भी ऐड है, ये ऐड, ये ऐड, ये ऐड, ये, मतलब सेम ट्रीटमेंट है, ये सेम ट्रीटमेंट है, ये सेम ट्रीटमेंट यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर वो क्रेडिट बैलेंस आ रहा है यहाँ पे, अगर वो यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस आता है बेटा, ये सेकेंड, अगर वो क्रेडिट बैलेंस है, ये क्रेडिट बैलेंस है बेटा, ठीक है, आ, ये क्रेडिट बैलेंस है इस पर कैश बुक बोलो या क्रेडिट बैलेंस पर पासबुक। अब आप ट्रीटमेंट देखो बेटा, यहाँ पे ट्रीटमेंट देखो उसका, ये ऐड तो ये ऐड, ये ऐड, ये ऐड, ये ऐड, ये ऐड, ये, ये देखो ट्रीटमेंट देखो सेम रहेगा, सेम रहेगा ट्रीटमेंट, ठीक है। मतलब ये जो डेबिट बैलेंस वाले हैं ये एक है, एक ट्रीटमेंट है, और ये जो क्रेडिट बैलेंस वाला उतना। तो मैंने आपको सिंपली ये चार्ट वार्ट याद नहीं करना है, ये आपको जब हमारा इसको अभी देखना भी मत आप, इसको देख आप रटने बैठ जाओगे, रटना नहीं, इसको देखना भी मत अभी। जब ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद सिर्फ आप अपन, मैं जो आपको जिस तरीके से सिखाऊँगा उस तरीके से बस देखना। अच्छा हमारे तरीके से सब्सट्रैक्ट होता है, यहाँ पे भी सब्सट्रैक्ट लिखा रहेगा, हमारे तरीके से ऐड हो रहा है तो बस वैसा यहाँ पर भी आपने देख लेना कि सारे आइटम एक बार, बस उससे अलावा कुछ नहीं। इसको रेफर नोट्स में प्रिंट जरूर है बेटा, मैंने आपको दोनों तरीके से नोट्स में दिया हूँ। देखो नोट्स में आपको ये भी दिया डेबिट क्रेडिट से कैसा होगा, और आपको दोनों पैटर्न से यहाँ पे दिया ऐड और लेस से कैसा होगा। इंस्टीट्यूट ऐड और लेस से करी तो मैं भी वैसे ही करूँ, लेकिन डेबिट क्रेडिट भी आपको बता दूँगा, उसमें कुछ भी ऐसा रॉकेट साइंस नहीं, वो सिंपली, वो भी बहुत सिंपल है बेटा, ठीक है। तो इसको अभी देखना मत, ठीक है, हम जब चैप्टर कर लेंगे ना उसके बाद देखना, अच्छा ऐसा होता है ऐसा होता है, तो आपको रटना नहीं पड़ेगा, आप खुद ही बताओगे यहाँ ऐड होता है यहाँ लेस होता है, आप खुद ही बताओगे, आपको याद नहीं करना है, आपको कुछ भी याद नहीं करना, बस पूरे चैप्टर का जो खेल है जो आपके सामने चार्ट नजर आ रहा है बस वही खेल है बेटा, इसको आपने ड्रॉ करना। व्हाट इज इंक्रीज और डिक्रीज मैं आपसे थोड़ी देर में बात करूँगा। पूरे चैप्टर का खेल यही है बेटा, पूरे चैप्टर का खेल क्या है बेटा आपका, यही रहेगा आपका, ठीक है। बस इस चीज को आप ख्याल कर रखेंगे बेटा, ठीक है।
अब मैं आता हूं बेटा क्वेश्चन नंबर वन पे। अब बेसिकली आप करते क्या है, बहुत सिंपल है बेटा कि हमको चारों में से कोई एक बैलेंस दिया रहेगा स्टार्टिंग पॉइंट। अगर बैलेंस एज पर कैश बुक दिया है तो बैलेंस एज पर पासबुक निकालना है, बैलेंस एज पर पासबुक दिया है तो बैलेंस एज पर कैश बुक निकालना है, दोनों दिया है तो दोनों हमारा क्रॉस चेक हो जाता है, ठीक है। हमारे यहाँ पे क्या हो जाता है, क्रॉस चेक हो जाता है। तो कैश बुक का बैलेंस दिया तो क्यों डिफरेंसेस आ रहे हैं उसको रिकंसाइल करेंगे तो नीचे जो बैलेंस आएगा reconcile balance पर passbook. Starting point balance पर पासबुक दिया तो रिकंसाइल के आइटम कॉजेस दिए रहेंगे, क्यों डिफरेंसेस उसको रिकंसाइल करेंगे तो बैलेंस पर कैश बुक आ जाएगा। तो हमको बस ये हर क्वेश्चन में देखना पड़ेगा कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या है। बहुत आसान है, मैं आपको तरीका बताऊंगा, बहुत आसानी से क्वेश्चन होते जाएंगे बेटा। अब आप आओ क्वेश्चन नंबर वन पे बेटा, क्वेश्चन नंबर वन पे आओ, जो कि आपको पूछा गया CA Foundation के मई 2020 के आरटीपी का क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहली स्टेप मैं क्वेश्चन सॉल्व करते करते आपको अभी बताते भी जाऊंगा बेटा। पहली स्टेप है आपको ये फाइंड आउट करना है बच्चों कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, वो उस पर ध्यान होना अपना। देखो, prepare a bank reconciliation statement from the following particular as on thirty first March 2018। अब इसको देखो बेटा क्या है स्टार्टिंग पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में debit balance as per as per bank column of cash book. जब भी हम कैश बुक के बारे बोलते हैं तो obviously bank column of cash book की बात कर रहे हैं। तो इसने कैश बुक के हिसाब से हमें, कैश बुक के हिसाब से हमें उसने डेबिट बैलेंस दिया है। डेबिट बैलेंस किसके हिसाब से दिया है बेटा, कैश बुक के हिसाब से डेबिट बैलेंस दिया है। अब आप मेरे को बताओ ये चारों में से ये जो दो केस है, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, डेबिट बैलेंस है क्या क्रेडिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस है। तो यहाँ पे जैसे उसने ये बोला बेटा, <clears throat> सॉरी डेबिट बैलेंस ये बोला उसने, डेबिट बैलेंस बोला उसने, फिर कैश बुक हो या पासबुक हो, डेबिट बैलेंस बोला बेटा। तो क्या रूल है यहाँ पे, इंक्रीज एट डिक्रीज लेस, ठीक है, एड और लेस से पहले बता रहा हूं। तो आपने कहीं पे लिख लेना ऐसा, इसका रूल है बेटा इस क्वेश्चन में इंक्रीज एड और डिक्रीज क्या आएगा बेटा यहाँ पे, लेस। इंक्रीज एड और डिक्रीज क्या आएगा बेटा हमारा, लेस। इसको कहीं पे लिख लेना आपने, इंक्रीज एड और ये स्टार्टिंग पॉइंट समझना बेटा, ये स्टार्टिंग पॉइंट के रूल अलग हो जाते हैं कि अगर क्रेडिट बैलेंस बोलता तो, तो यहाँ पे आपने देखे बेटा स्टार्टिंग पॉइंट डेबिट बैलेंस और कैश बुक ये वाला केस है, तो रूल क्या है, इंक्रीज एड और डिक्रीज क्या है बेटा, लेस। इसको कहीं पे बस आपने लिख लेना। हर क्वेश्चन में अपने को स्टार्टिंग पॉइंट देखना है और क्या कौन ये वाला रूल है कि ये अपने को देखना है, ये तो इसको लिख लिए। डेबिट क्रेडिट से मैं बताऊंगा, डोंट वरी, पहले अभी इतना बस लिखेंगे आप, इंक्रीज एड डिक्रीज लेस, ये क्या है अपन दो मिनट में भी बात करेंगे बेटा, ठीक है। तो ये हर क्वेश्चन में पहले स्टार्टिंग पॉइंट देखे और इसको यहाँ पे लिख लिए। तो आपने भी स्टार्टिंग पॉइंट देखे, आपके पास नोट्स है, आई होप आपने प्रिंट करा लिया बेटा। तो आपने क्वेश्चन नंबर वन पे बच्चों वहां पे क्वेश्चन नंबर वन पे आपने वहां पे लिख दिए कि इंक्रीज एड और डिक्रीज लेस, इसको लिख लिया आपने। क्यों क्यों लिखे, बिकॉज स्टार्टिंग पॉइंट क्या दिया बेटा क्वेश्चन में आपको, यहाँ पे आराम से लिखो debit balance as per cash book, ये हमको क्वेश्चन में दिया है स्टार्टिंग पॉइंट बेटा, debit balance as per cash book. तो हमने रूल लिख लिया, इंक्रीज ऐड और डिक्रीज, इंक्रीज ऐड और डिक्रीज क्या करें बेटा, लेस। अब हमको एक एक आइटम मैं वहाँ से पढ़ते जाऊँगा बेटा, ऐड होगा कि लेस होगा वो अपन बात करेंगे। बहुत सिंपल है, यहाँ पे बहुत से आइटम दिए, अपन एक एक करके पढ़ेंगे, डोंट वरी। पहले आप लिखो बेटा वहाँ पे bank, bank reconciliation, bank reconciliation statement, statement as on, कोई डेट दी बेटा, थर्टी फर्स्ट मार्च दी, हाँ thirty first March, thirty first March twenty eighteen. अब जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उसको ड्रॉ कर लेंगे बेटा, ठीक है। ये कोई डेबिट के मतलब ये अकाउंट नहीं है बेटा, it is just a statement, reconcile करा हमारे कन्वीनियंस के लिए। यहाँ पे लिखो बेटा पर्टिकुलर्स, ये एक इनर कॉलम अमाउंट का, वैसे आप उसको वहाँ पे भी कर, चलिए ठीक है, एक, एक कॉलम और एक और, ये इनर कॉलम और आउटर कॉलम है, डेबिट क्रेडिट ने मत बोलना उसको, इनर और आउटर कॉलम है बेटा, ठीक है। इतना पहले ड्रॉ कर लो, आ, दस एक लाइन का, दस लाइन का पहले इसको ड्रॉ कर लो आप, ओके किए। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। अब जब बेटा अपन ये क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे, ठीक है, अभी क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे, मैं पहले कह रहा हूँ जब आप जी अभी हम शुरू करेंगे एक एक पॉइंट पढ़ना, कैसे हमको करना है, कैसे सॉल्व करना है, उस पर बात करें। लेकिन क्या होगा बेटा, ये क्वेश्चन में इसमें एक दो क्वेश्चन ऐसे लगेंगे, थोड़ा सा आपको बड़ा ही ध्यान से एक दो क्वेश्चन करना, शुरुआत के दो तीन क्वेश्चन स्पेशली। एक बार वो दो तीन क्वेश्चन हो गए ना, फट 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 आसानी से कितना भी एडवांस क्वेश्चन हो, कितना भी एडवांस क्वेश्चन हो, वो आप आराम से कर लोगे बेटा, ठीक है। दस मार्क का एग्जामिनेशन में इसमें आता ही एक बीआरएस पे क्वेश्चन, मगर शुरुआत के दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा एकदम से फ्रीली, अभी जो तरीका सिखाऊँगा एकदम से नहीं होगा फ्रीली, मगर दो तीन क्वेश्चन जब अपन कर लेंगे तो आपको प्रैक्टिस हो जाएँगी उस चीज की, फिर आप स्पीड में करने लगोगे, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, आपको भी ऐसे ही करना है जैसे मैं कर रहा हूँ। थोड़ा सा अजीब लगेगा कि सर कैसे कर रहे, लेकिन तो दो तीन क्वेश्चन में ऐसे करोगे फिर आपको बराबर कंफर्टेबल हो और इस स्मूथली आप सारे क्वेश्चन के कर लेंगे, ठीक है बेटा। अब देखो ये दिख रहा है बेटा आपको, क्या दिख रहा है? एक दिख रही है सर कैश बुक और एक नजर आ रही है पासबुक। ये कैश बुक कौन मेंटेन करता है? ये कस्टमर। ये कौन मेंटेन करता है? बैंक। तो एक आ रही है बेटा आपकी कैश बुक और एक कौन सी बेटा हमारी पासबुक। बढ़िया अच्छे से इस चीज को समझ लो। सबसे पहले दिए debit balance as per cash book, तो आप यहाँ पे लिखो, आपने जो यहाँ पे लिखी बेटा, यहाँ पे लिखो, जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही लिखोगे आप, debit balance Debit balance as per cash book, इसको लिखो बेटा debit balance as per cash book. कितना दिया है क्वेश्चन में बेटा? पहला पॉइंट एटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड, अठारह लाख साठ हजार। आउटर कॉलम पे लिखना है इसको अठारह लाख साठ हजार बेटा। अब यहाँ पे उसने नंबरिंग करके नहीं दिया वन टू थ्री पॉइंट्स, तो अपन ऐसे कर लेंगे। आप एक बना लो ऐड, उसके बाद बेटा पांच चार पांच लाइन बाद लिखना बेटा लेस, ठीक है, ऐड और लेस, इस तरीके से लिख लो। एक बनाना आपने ऐड और एक चार पांच लाइन भी लिखना लेस, ठीक है। अब ध्यान से सुनना है बेटा। अब देखो यहाँ पे ऊपर में आपने इस चीज को, ये हमारा फंड मेन ये है बेटा, इसको ख्याल रखना, कोई टेबल वेबल याद नहीं करना पड़ता। मेरी बात बहुत ध्यान से अच्छे समझना। वो कहता है cheque issue to creditor, second point पर, cheque issue to creditor but not yet presented to the bank for payment. What is cheque issue? ये रही कैश बुक, और आपको भी ऐसे ही करना है जैसे मैं करूं, दो तीन क्वेश्चन अजीब लगेगा फिर फटाफट होगा। ये रही कैश बुक, ये रही पासबुक बेटा। मैंने कहा, मैंने कहा सर चेक इशू करा, चेक इशू करा मतलब मैंने अपना एक चेक दिया, कल सिखाया था आपको बेटा, चेक मैंने लिखा और क्या करा, किसी को इशू करा, किसी को दिया और उसको बोला कि मेरे अकाउंट से पैसा ले लेना बेटा। वो उसको सपोज मैंने आपको चेक दिया तो मैंने आपको चेक लिख के दिया तो इशू किया आपको, तो आप वो जाओगे मेरे अपने बैंक में आप जमा कराओगे, आपका बैंक मेरे बैंक में भेजेगा और मेरे अकाउंट से आपके अकाउंट में आएगा। लेकिन आपको मैंने चेक इशू किया but cheque issue to creditor आपको इशू किया बट नॉट येट प्रेजेंटेड। आपने what do you mean by not yet presented, आपने अभी तक के जाके अपने बैंक में जमा नहीं करा और मेरे बैंक में उसको प्रेजेंट करा नहीं गया बेटा, तो मेरे बैंक से इसका मतलब पैसा ही डिडक्ट नहीं हुआ है, नॉट येट प्रेजेंटेड। मेरे बैंक मैंने आपको चेक दिया लेकिन अभी तक के उसको प्रेजेंट नहीं करा गया, तो मेरे अकाउंट से पैसा कटा ही नहीं है। इसका ये मतलब होता है सेंटेंस। अब देखो यहाँ पे इसको कंपेयर करना है बेटा, अच्छे समझना। ये कैश बुक है पासबुक, मैंने चेक इशू किया होगा तो कहां पे रिकॉर्ड हुआ चेक इशू हुआ, तो चेक इशू हुआ तो मैंने अच्छे से चेक इशू हुआ तो कहां पे रिकॉर्ड हुआ बेटा, कैश बुक में। तो चेक इशू करने पे मैंने कोई पार्टी को दिया तो party account debited to bank किया, मतलब मैंने चेक इशू किया तो मैंने अपने कैश बुक को कम किया, कैश बुक को क्या किया बेटा, कम किया। मैंने चेक इशू किया तो कैश बुक को क्या किया बेटा, कम किया। मैंने चेक इशू किया तो कैश बुक को क्या किया मैंने, कम किया बेटा। अब मेरे को बताओ ये कैश बुक कैश, फिर से देखो, मैंने चेक इशू किया तो मैंने कैश बुक में रिकॉर्ड किया, मैंने चेक इशू किया तो मैंने कैश बुक में रिकॉर्ड किया, कैश बुक में मैंने बैंक कॉलम को कम करा, बैंक कॉलम को कम करा क्योंकि चेक इशू किया, बैंक कॉलम को कम किया बेटा। अब मुझे बताओ यहां पे ये कैश बुक को पासबुक से किसको बोला बेटा मैंने, कैश बुक को, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो मुझे बताओ इसे मिलना है, इसे मिलना है, हमेशा इसको हमेशा मिलना रहेगा, इसको कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो ऊपर जाना पड़ेगा कि नीचे?
बताओ कैश बुक को पासबुक से मिलना है, दोस्ती करना है, ये कैश बुक को पासबुक से दोस्ती करना है, तो ऊपर जाना पड़ेगा क्या नीचे? ऊपर, इंक्रीज। देखो हमने चेक इशू करे, चेक इशू करे तो हमने कैश बुक के बैलेंस को कम करे, हमने कैश बुक के बैलेंस को कम कर दिए। अब हमको रिकंसाइल करना तो कैश हमको एक जगह पे, जब भी ऊपर नीचे कहीं होगा, लेकिन रिकंसाइल करना मतलब एक जगह पर लेकर आना है बेटा दोनों को। तो मैंने कहा कि कैश बुक को कम करा क्योंकि चेक इशू किया, कैश बुक में कम किया, अब रिकंसाइल करना एक जगह पे लेके आना है, तो कैश बुक को इंक्रीज मतलब ऊपर के डिक्रीज मतलब नीचे, ऊपर की नीचे। ये रहा कैश बुक, इसको पासबुक से मिलना है। लिखो कमेंट बॉक्स लाइव चैट में लिखो बेटा वहां पे कि कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज मतलब ऊपर, डिक्रीज मतलब नीचे। ये कैश बुक को मिलना है, कैश बुक को मिलना है, तो क्या होगा बेटा, इसको ऊपर जाना पड़ेगा, इंक्रीज। अब आप देखो यहां पर बेटा इंक्रीज अगर करना है, ये रहा इंक्रीज, इंक्रीज में क्या करना रहेगा हमको, ऐड। क्या करना रहेगा बेटा, ऐड। मैं डेबिट क्रेडिट से बताऊंगा, अभी एडलेस से करना है हमको, ठीक है। इंक्रीज से क्या करना पड़ेगा हमको, ऐड करना पड़ेगा। तो हमें बस दोनों को कंपेयर करना है, दोनों में से कोई ऊपर नीचे होगा बेटा, और ये दोनों को मिलाना रहेगा। मिलाने में जब इंक्रीज डिक्रीज करना पड़ेगा, बस वो इंक्रीज डिक्रीज का ऊपर का रूल लगाना है, बनते जाएंगे क्वेश्चन। तो इट विल टेक टाइम, दो तीन क्वेश्चन लगेंगे। जैसे ही दो तीन क्वेश्चन हुए आप एकदम किंग हो जाओगे, फटफट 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 करने लगोगे, कितना भी एडवांस क्वेश्चन आ जाए। एक और बार कहता हूं, कैश बुक था बेटा हमारे पास, ठीक है। एक और बार कहता हूं, कैश हमने चेक इशू करे, चेक क्या करे बेटा, हमने इशू करे, ये रहा चेक इशू करे, तो हमारे पास ये अकाउंट, हमने कैश बुक में क्या करे बेटा, बैलेंस को कम करे। अब मिलना है हमको, रिकंसाइल करना है, तो कैश बुक को पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज, तो ऊपर देखो रूल इंक्रीज का क्या है, ऐड। तो जाओ और लिखो यहाँ पे, टेबल वेबल याद नहीं करना है, इस तरीके से करते हैं ना पूरा चैप्टर हो जाएगा। लिखो वहां पे, ऐड में लिखेंगे आप cheque issued but not yet presented, but not yet presented to bank, but not yet presented to bank for payment. Bank को करे ही नहीं, हमने कम कर दिया, बैंक ने नहीं करा, तो इनर कॉलम में लिखना बेटा तीन लाख साठ हजार, क्वेश्चन में दिए तीन लाख साठ हजार बेटा, ठीक है। अब आओ नेक्स्ट वाले इस पे, नेक्स्ट वाले इस पे आओ बेटा, ठीक है। और दो तीन क्वेश्चन लगेंगे इसको, फिर आप यूज टू होंगे, दो तीन क्वेश्चन लगेंगे। अब आओ नेक्स्ट वाले इस पे, क्या कहता है, dividend receive by the bank, dividend receive by the bank, किसने रिसीव किया, बैंक ने, but not entered in the cash book. अब क्या हुआ, डिविडेंड मिला दो लाख पचास हजार रुपए का, तो बैंक ने उसको रिसीव करा, उसने रिकॉर्ड करा। तो बैंक कैश बुक मेंटेन करता है क्या पासबुक, पासबुक मेंटेन करता है बेटा। तो बैंक में डिविडेंड आया, तो बैंक ने हमारे, बैंक जो हमारा अकाउंट मेंटेन करा उसने हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया। क्यों बढ़ाया बेटा बताओ मेरे को, क्यों बढ़ाया उसने, क्यों बढ़ाया? क्योंकि डिविडेंड मिला।
ओके, डिविडेंड मिला बेटा, डिविडेंड मिला तो डिविडेंड मिला, हमारा डिविडेंड आया, मुकेश जी ने भेजे, रिलायंस कंपनी के शेयर्स खरीद रखे थे तो मुकेश जी ने भेजे बेटा, तो क्या हुआ, डिविडेंड आया बेटा हमारे पास, तो बैंक ने हमारे अकाउंट कहां पे आया, बैंक में आया, तो बैंक में रिसीट हो तो बैंक ने हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया जो वो मेंटेन कर रहा है। अब उसने बढ़ा दिया बेटा। अब बताओ मेरे को, ये कैश बुक को हमेशा कैश बुक को मिलना है, कैश बुक को पासबुक, हमेशा कैश बुक को मिलना है बेटा, कैश बुक को मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, अरे मिलना है मिलना है मिलना है। मेरे को बताओ कैश बुक को क्या करना पड़ेगा, कैश बुक को ऊपर ले जाओ कि नीचे, इंक्रीज करना पड़ेगा ना, नीचे हो गया ना कैश बुक। देखो डिविडेंड आया, डिविडेंड आया तो बैंक ने क्या हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया, डिविडेंड बैंक ने हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया। अभी कैश बुक को हमेशा मिलना है, कैश बुक को अगर पासबुक से मिलना रहेगा बेटा तो क्या करना पड़ेगा, कैश बुक को इंक्रीज, कैश बुक को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज। ऊपर देखो इंक्रीज के सामने क्या लिखा है, ऐड, तो ऐड में लिखो बेटा, ऐड में लिखेंगे आप यहाँ पे dividend, dividend received, dividend received by bank not entered in cash book, कितने का, दो लाख पचास हजार तो ठीक है, दो लाख पचास। हमेशा ख्याल रखना बेटा, पहले क्या करा उसमें किसका बैलेंस कम ज्यादा उसको कर लेना, ठीक है, और फिर कैश बुक को हमेशा मिलना रहेगा, तो कैश बुक को मिलना है उससे, तो फिर देखना आपने इंक्रीज करना पड़ेगा डिक्रीज, वो रूल लगाओ बनते जाएगा, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पे interest credited by bank, interest credited by bank का मतलब होता है बेटा बैंक ने हमको इंटरेस्ट दिया, बैंक ने, आप लिख लो वहां पे, बैंक ने हमारे अकाउंट में इंटरेस्ट दिया, हमारे अकाउंट में इंटरेस्ट दिया, बैंक ने इंटरेस्ट दिया, और अगर वो डेबिटेड, क्रेडिट मतलब उसने हमारे अकाउंट को बढ़ाया बेटा, उसको हमको देना है, ठीक है, उसके लिए एक्सपेंस, उसने एंट्री पास की, इंटरेस्ट अकाउंट डेबिटेड टू हमारा जो भी नाम मिस्टर है, interest account debited mister है, क्योंकि उसने हमको क्रेडिट किया, मतलब उसने he is liable to pay to us, तो उसने हमको दिया, ठीक है, उसके लिए एक्सपेंस हमारे लिए इनकम। अब सुनो मेरी बात, उसने हमको इंटरेस्ट दिया बेटा, उसने हमें इंटरेस्ट दिया, बस इसी का खेल है, कुछ नहीं है चैप्टर में, बस इसी का खेल है जो मैं कर रहा हूं, ये खेल आपको भी खेलना है। बैंक ने इंटरेस्ट दिया, बैंक ने इंटरेस्ट दिया, पासबुक में, पासबुक में बैलेंस बढ़ गया, बैलेंस बढ़ गया पासबुक में, उसने हमको इंटरेस्ट दिया। अभी कैश बुक बोले मुझे मिलना है तुमसे, हमेशा कैश बुक को मिलना है, कैश बुक को मिलना है, बताओ कैश बुक को मिलना है तो कैश बुक को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज के डिक्रीज, अरे बोलो इंक्रीज का डिक्रीज, इसको मिलना है, क्या करना पड़ेगा, ये हमें इंक्रीज है, इसको मिलना है हमेशा, हमेशा इसको मिलना है, कैश बुक मिलना है तो क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज। ऊपर रूल देखो इंक्रीज का क्या है, ऐड, तो आप यहां पे लिखो बेटा इंटरेस्ट Interest credited, interest credited by bank कितना बेटा? 6250, 6250। ओके, इतना आसान चैप्टर है बेटा, इतना आसान, 10 मार्क तो पक्का ही चैप्टर के बाद आपके, ठीक है। चलिए अब मेरी बात दूसरी सुनो। ओके, इजी 10 मार्क्स है, बोनस। अब देखो पढ़ना और उसका मीनिंग निकालना और देखना कैश बुक पासबुक में क्या हुआ। पढ़ो, cheque deposited into bank for collection but not collected by bank up to this date. अभी क्या हुआ, कलेक्शन के लिए अपन ने जमा किया, डिपॉजिटेड अपन ने चेक जमा कराए, अपन ने जमा कराए तो अपन ने कैश बुक में क्या करेंगे, कैश बुक में जो बैंक कॉलम है उसको बढ़ा दिए क्योंकि चेक बैंक में जमा कराए तो कैश बुक में बढ़ गया बेटा। अभी कैश बुक में बढ़ गया, इसको समझना है कैश बुक में क्या हुआ बेटा आपका, ये बढ़ गया तो कैश बुक में बढ़ गया बेटा। अब ये कैश बुक में बढ़ गया बेटा तो मेरे को एक बात बताओ, क्योंकि आपने चेक जमा कराए, डिपॉजिट मतलब जमा कराए, यहाँ लिख दो डिपॉजिट करे मतलब बेटा क्या हुआ, जमा कराना, जमा कराना। तो हमने क्या करे बेटा, कैश बुक में हमने क्या करे, कैश बुक में बढ़ा दिए। अब कैश बुक में बढ़ाए बेटा, लेकिन बैंक ने अभी तक नहीं बढ़ाया क्योंकि अभी तक कलेक्शन होके नहीं आया। हम जमा कराते हैं फिर दूसरे बैंक में जाता है, फिर वहां से कट के हमारे अकाउंट में आता है, जिसने इश्यू करा उसके बैंक में जाता है फिर वो। तो हमने बैंक क्या करे, कैश बुक को बेटा बढ़ा दिए। अब मेरे को बताओ बैंक ने तो बढ़ाया नहीं है बेटा, अब हमने बढ़ा दिए, अब हमेशा कैश बुक को मिलना है। अभी कैश बुक को पासबुक से मिलना है तो आप बोलो इंक्रीज के डिक्रीज, ऊपर के नीचे, कैश बुक को पासबुक से मिलना रहता है हमेशा, तो कैश बुक को ऊपर के नीचे, इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, ऊपर रूल देखो क्या डिक्रीज का, लेस, तो लेस में लिखो जाके बेटा, यहां पे लिखो cheque deposited, deposited into bank but not yet collected. बच्चे इसको रटे जाते रटे जाते, अरे रटना वटना नहीं बेटा। कितने, सेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ये लेस वाले आइटम है, ऊपर वाले जो रहेंगे ये ऐड वाले रहेंगे और नीचे लेस वाले रहेंगे, करेंगे अपन उसको, don't worry, ठीक है। अब देखो यहाँ पे <clears throat> आगे आते बेटा हम यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या करें, आप ही पढ़ना और आप ही उसको इंटरप्रेट करना। Bank charges not entered in cash book. Bank charges मतलब बैंक ने कोई charges, ATM charges, chequebook charges, ठीक है, लॉकर चार्जेस, बहुत से चार्जेस लगाते। तो बैंक ने चार्जेस लगाया, ये रहा बैंक पासबुक, तो बैंक ने चार्जेस लगाया, मेरे को बताओ बैंक ने हमारे अकाउंट को बढ़ाया होगा कि कम किया होगा, बैंक ने हमारे अकाउंट को बढ़ाया होगा कि कम किया होगा। बैंक चार्जेस, बैंक चार्जेस, तो बैंक ने हमारे अकाउंट को बढ़ाया कि कम किया बेटा, उसने चार्जेस लगाया तो उसने हमारे अकाउंट को कम कर दिया, उसने हमारे अकाउंट को क्या किया, कम करा बेटा। लेकिन हमने अभी तक के कैश बुक में लिखे ही नहीं बेटा, हमने नहीं लिखे, बैंक ने लिखा तो बैंक ने हमारे अकाउंट को कम कर दिया। अब कैश बुक को पासबुक से मिलना है, रिकंसाइल करना, मिलना है, मिलना है, मिलना है, तो इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, तो आप ऊपर देखो बेटा यहाँ पे ये डिक्रीज करना है तो डिक्रीज के लिए क्या रहेगा, लेस, ठीक है। तो और एक बार कह रहा हूं बेटा, ये रहा, हम हमको क्या करा, बैंक ने बैंक चार्जेस लगाया, हमने नहीं करा, तो बैंक ने हमारा, बैंक ने हमारा अकाउंट जो मेंटेन करता हमारे अकाउंट को बैलेंस को कम कर दिया। अब हमने तो नहीं करे, not entered in cash book बोल रहा है, तो हमको बैंक से मिलना है, हमको बैंक, ये कैश बुक है, कैश बुक को हमेशा मिलना है, कैश बुक को बैंक से मिलना है, तो इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, डिक्रीज का क्या रूल है, लेस। तो यहाँ पे लेस में करो बेटा, आप लिखोगे आप यहाँ पे bank charges, bank charges charge by bank, by bank but not entered in cash book. उसने बोला कैश बुक में नहीं लिखा, इट इज इंप्लाइड के बैंक ने लिखा है, हमने नहीं लिखे, ठीक है। ये अमाउंट दिया उसने हजार रुपए, कितना अमाउंट है बेटा, हजार रुपए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है हमसे, a cheque deposited into bank was dishonoured but no intimation received. अब देखो क्या हुआ बेटा, एक चेक था बेटा कोई, हमने डिपॉजिट करे बेटा, तो क्या करेंगे, हमने तो बैंक में बढ़ा दी, हमने बढ़ा दी ना, डिपॉजिट करे बेटा, हाँ डिपॉजिट करे हमने चेक को, तो हमने क्या करे, डिपॉजिट जैसे ही करे तो हमने कैश बुक में बैंक बैलेंस को बढ़ा दिया, कैश बुक बढ़ा दी क्योंकि चेक डिपॉजिट करे, लेकिन वो डिसऑनर हुआ है, डिसऑनर हुआ तो बैंक ने बढ़ाया क्या, बढ़ाया भी तो कम कर दिया उसने, तो बैंक के बैलेंस में कोई फर्क नहीं आया क्योंकि चेक डिसऑनर हो गया। हमने जमा कराए तो हमने कैश बुक को बढ़ा दिए, लेकिन वो डिसऑनर हुआ तो बैंक ने तो नहीं बढ़ाया बेटा। अब हमको, हमको बट नो इंटीमेशन रिसीव, मतलब हमको अभी तक पता नहीं चला, तो हमारी कैश बुक में बढ़ा हुआ ये बैलेंस। अब ये कैश बुक को डिसऑनर हुआ ना, तो हमने तो पहले डिपॉजिट करते वक्त एंट्री पास करे, तो हमने जब डिपॉजिट करे कैश बुक में बैलेंस बढ़ा दिए, लेकिन पासबुक में बैंक ने अभी तक के नहीं बढ़ाया बेटा, क्योंकि डिसऑनर हो गया, बढ़ाएगा भी नहीं। अब हमको कैश बुक को अगर पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, बेटा आप खुद बोलो बेटा, बहुत इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज करना पड़ेगा। डिक्रीज के लिए क्या, ऊपर देखो राइट हैंड साइड के ऊपर, डिक्रीज के लिए क्या करना है बेटा, लेस। तो आप यहाँ पे लिखो चेक डिपॉजिटेड, ठीक है, cheque deposited, cheque deposited into bank, into bank was dishonoured, was dishonoured, एक लाख साठ हजार रुपए का ही चेक, ठीक है बेटा। अब देखेंगे आप यहाँ पे last point, bank paid, bank paid house tax on our behalf, bank ने हाउस टैक्स पे करा हमारे बिहाफ पे। स्टैंड नहीं, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस वाला आपको कल बताए थे हमने, इलेक्ट्रिक कंपनी का बिल है, बस वैसा पॉइंट है। तो bank paid house tax on our behalf but no intimation receive from bank in this connection. तो उसने हमारे बिहाफ में पे करा, तो ये बैंक है बेटा, उसने हमारे बिहाफ में पे किया, तो उसने पासबुक में क्या करूंगा, हमारे बैलेंस को कम कर दिया। उसने पासबुक में क्या किया, हमारे बैलेंस को क्या किया बेटा, कम करा।
अब कैश बुक को पासबुक से मिलना है हमेशा, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो कैश बुक को पासबुक से मिलना है तो कैश बुक को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज के डिक्रीज, क्या करना पड़ेगा कैश बुक को, हमेशा कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, डिक्रीज का ऊपर रूल देखो क्या है बेटा, लेस, तो लेस में लिखो आप यहाँ पे house tax, house tax paid by bank कितना है बेटा वो 1,75,000। बस सारे आइटम खत्म हो गए बेटा हमारे। अब ये ऊपर जो ऐड वाले उसको लिखो और उसको ऐड करके बाहर लिखो, 3,60,000 प्लस 2,50,000 प्लस 6,250, तो ये टोटल आ रही है बेटा इसकी six lakh, sorry six lakh sixteen thousand two hundred and fifty. वो लेस वाला आइटम ऐड करो, 7,70,000 प्लस 1,000 प्लस 1,60,000 प्लस 1,75,000, तो ये आ रही नेगेटिव फिगर लिखना 11,06,000, 11,06,000। अब आप यहाँ पे टोटल करो बेटा इसकी, यहाँ पे ऊपर से 18,60,000 प्लस 6,16,250 माइनस 11,06,000, इलेवन लाख, 11,06,000, तो ये आ रहा है बेटा आपका 13,70,250। अब देखो बेटा स्टार्टिंग पॉइंट क्या था, debit balance as per cash book. हम कह रहे हैं कि हमको बैंक से लेना है तो बैंक आएगा उसे हमको देना है, तो ये जो बैलेंस आया बेटा आपका credit balance, credit balance as per passbook, credit balance as per passbook. हम कह रहे हैं कि हमें बैंक से लेना है तो बैंक कह रहा है कि उसे हमको देना है, लेकिन हम कह रहे हैं कि सर हमें बैंक से लेना है बेटा, हम कह रहे हैं कि हमें बैंक से लेना है 18,60,000 रुपए, लेकिन बैंक कहता है कि उसे हमें कह-, देना है 13,70,250। तो मैं कह रहा हूं कि सपोज आप बैंक है, मैं कह रहा हूं कि मुझे आपसे 18,60,000 रुपए लेना है, आप कहते हो कि आपको मुझे देना है 13,70,250 बेटा, तो भाई ये तो अलग-अलग अमाउंट कह रहे, तो हमने रिकंसाइल करे, ये रिकंसिलेशन है बेटा, ये रिकंसिलेशन है बेटा, ये रिकंसिलेशन है बेटा, ठीक है बेटा, तो ये रिकंसिलेशन है बेटा आपका, तो ये रीजन है, ये कॉजेज है बेटा, इनकी वजह से ये बैलेंस में और इसमें डिफरेंस आ रहा है। तो हमारे हिसाब से ये है, बैंक के हिसाब से ये, हम कह रहे इतना लेना है, बैंक कह रहा है इतना देना है, ये डिफरेंस क्यों आ रहे, इनकी वजह से डिफरेंसेस आ रहे हैं बेटा, इनकी वजह से डिफरेंसेस आ रहे हैं। अब बेटा देखो मैं आपको बता, ऐसे ही करना है ऐड और लेस से, क्योंकि इंस्टीट्यूट ऐसे करते हैं, मैं नहीं चाहता आप डेबिट क्रेडिट से कर सकते हो, लेकिन एग्जाम में करो और वो सजेस्टेड में ऐड और लेस से दे, तो ऐसे ही करो, वैल्यूअर को भी ऐसे ही दिखेगा सारा, ठीक है। जो वे-, जो चेक करेंगे आपका एग्जाम में आंसर शीट, उसके सामने भी ऐड और लेस से, तो वो एडवाइस अगर कोई समझदार वैल्यूअर है तो डेबिट क्रेडिट उसको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, लेकिन वो ऐड लेस से करते तो अपन भी उससे करें, लेकिन मैं आपको डेबिट क्रेडिट से बताता हूँ। अब देखो बेटा क्वेश्चन अपना खत्म होता है, लेकिन बच्चों यहाँ पर मेरे को पता है स्टार्टिंग पॉइंट क्या था, ये क्या था स्टार्टिंग पॉइंट बेटा अपना, ये लिखने की जरूरत नहीं, बस आप समझाने के रहा। ये डेबिट था, डेबिट बैलेंस इस पर कैश बुक। तो डेबिट में आप ऐड कब करोगे, जब आप उसको ऐड कब करते हैं, जब डेबिट है। तो ये जो सारे आइटम है, ये जो सारे के सारे आइटम है बेटा, उसको आप क्या करोगे, डेबिट। और जब आपने लेस कब करोगे, डेबिट से लेस कब करते हो, जब आप उसको क्रेडिट करते हो। तो ये सारे आइटम कौन से बेटा आपके, क्रेडिट वाले। तो अगर आप डेबिट डेबिट करो तो आंसर उतने आएगा। ऊपर डेबिट है एटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड, मैंने ऊपर ये इसको क्यों डेबिट करा, क्योंकि ये ऐड कर रहा हूँ। डेबिट में ऐड कब करते, जब डेबिट करते हो, डेबिट डेबिट ऐड होता है, तो ये डेबिट डेबिट ऐड है बेटा, ठीक है। डेबिट और क्रेडिट क्या होता है, लेस, तो ये डेबिट और ये क्रेडिट है। तो डेबिट क्रेडिट से करते तो इसको लिखते, ये सारे उसमें डेबिट करते और इसको क्रेडिट करते, तो आंसर आपका इतना ही आता था, ठीक है। एनीवेज, लेकिन हमको कैसे करना है, ऐड और लेस से, क्योंकि हमारे इंस्टीट्यूट ऐसा करती है। ओके, तो आपको ये जो फॉर्मेट यहाँ पे दिया हुआ है ये आपको सिर्फ रेफरेंस के लिए दिया बेटा, कि मतलब जब आप आगे क्वेश्चन सॉल्व, जब पूरा चैप्टर हो जाएंगे उसके बाद इसको देखना, फिर जो आपका जो टेबल है ना आप खुद ही बता दूंगा, अच्छा ये ऐसा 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 है, रट्टा नहीं आपको देंगे। ये डेबिट क्रेडिट का खेल के, सॉरी ये आप, अ, कंपैरिजन का इंक्रीज डिक्रीज का खेल खेलोगे और आप सारे बता दोगे, सारे बता दोगे, सारे बता दोगे ये ऐसा करना है, ये ऐसा करना है। तो इसको आप रटना तो बिल्कुल भी नहीं, बहुत बड़ा गुनाह है रटना, ठीक है। बस इंक्रीज और डिक्रीज से हमको चल रहा है, वो सॉल्व होते जाएंगे हमारे। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन। अब ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आ जाए तो दस मार्क के क्वेश्चन आते हैं बेटा, ये तो आरटीपी के आपका क्वेश्चन है। ओके, अब मैं एक और क्वेश्चन हम कर सकते हैं, फिफ्टी मिनट्स अराउंड हुए, एक और क्वेश्चन हम कर सकते हैं। तो मैं आता हूँ क्वेश्चन नंबर टू पे, ठीक है। इसमें कितने पॉइंट्स है, A B C D E F G, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, होने दो जितने भी पॉइंट है, ठीक है। अब आपको ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप पहले ये लिख लो कि वो जो हमने ये जो बनाए ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है चैप्टर में बेटा, यहाँ पर, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा हमारा, ये कौन सा वाला पैटर्न है वो देखना जरूरी है, उसके हिसाब से फिर अपन करेंगे। तो यहाँ पे देखो क्या कहता है क्वेश्चन बेटा, from the following particulars prepare a bank reconciliation statement as on thirty first December twenty twenty. On thirty first December fifteen the cash book of a firm shows deposit with, है ना, ये, आ, अच्छा ये यहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर आपके नोट्स में अगर करेक्ट होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको ट्वेंटी कर लेना, ठीक है। On thirty first December twenty the cash book of a twenty twenty मतलब ईयर है बेटा, the cash book of a firm shows deposit with bank debit balance rupees six thousand. अब मेरे को बताओ बेटा ये कौन सा रूल है, इसको लिखना बहुत जरूरी है। यहाँ पे कुछ ऊपर में यहाँ लिख लो, यहाँ पे, यहाँ पे हमको दिया है डेबिट बैलेंस, डेबिट बैलेंस, ठीक है, पहले पॉइंट में दिया है डेबिट बैलेंस किसके हिसाब से दिया बेटा, कैश बुक के। So debit balance, oh sorry, debit balance as per कैश बुक दिया है बेटा। सबसे पहले क्वेश्चन में अपन ये लिख लिया करेंगे, फिर उसके हिसाब से सॉल्व करना है। अब मेरे को बताओ debit balance as per cash book, ये डेबिट बैलेंस वाला ये, ये debit balance as per cash book यही तरीके से करना। तो क्या रूल है, इंक्रीज ऐड और डिक्रीज क्या करना रहेगा बेटा, लेस। तो चले जाओ आप यहाँ पे, यहाँ पे लिख लो बेटा आप लोग, यहाँ पे इंक्रीज ऐड और डिक्रीज लेस। इसको हमेशा लिख, हर क्वेश्चन के पहले ये लिखना, फिर गड़बड़ कुछ भी नहीं होगी, ठीक है। अब देखो इसने पहले अपने को पॉइंट दिया तो अपन एक एक पॉइंट सारे पढ़ेंगे। पहले बीआरएस बना लो बेटा, इसको ऊपर आपने कहीं लिख लेना, ठीक है। अब यहाँ पे <clears throat> लिखेंगे बेटा आप यहाँ पे bank reconciliation, bank reconciliation statement as on thirty first December twenty twenty, as on thirty first December twenty twenty. इसको ड्रॉ कर लेंगे बेटा आप लोग, वही आठ दस लाइन का, दस लाइन का ड्रॉ कर लो। पर्टिकुलर्स, अमाउंट, अमाउंट, ठीक है, पर्टिकुलर्स अमाउंट, अमाउंट, इसको दस बारह लाइन का ड्रॉ कर लो बेटा, ठीक है। अब मैं क्या था, इस क्वेश्चन में नंबरिंग दिया, ए बी सी डी लिखा, तो मैं सीक्वेंस में चलते जाऊंगा, जो भी एड लेस करना रहेगा अपन लिख लेंगे वहां पे, ए बी सी ऐसे लिखते जाऊंगा बेटा, ठीक है बेटा। अब देखो ए पॉइंट क्या करे, वैसे आप उसको क्यों सीक्वेंस में इसको अपन एक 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 करके चलते जाएंगे बेटा यहाँ पे, ठीक है। या तो फिर आप उसको वैसे भी कर सकते हो कि पहले आपने पूरा ऐड का बना ली और फिर पूरा ऐसा भी कर सकते हो, सब उसमें वो चलता है। चलो नीचे एक काम करो, ऐसे कर लो, पहले यहाँ पे लिख लो debit balance, debit balance as per cash book, debit balance पर कैश बुक कितना दिया, ए पॉइंट में दिया है बेटा अपने को छह हजार रुपये, छह हजार रुपये आउटर कॉलम पे लिखो छह हजार रुपये, ठीक है बेटा, ओके। <clears throat> यहाँ पे लिखना ऐड, उसमें चार पांच लाइन के स्पेस रखना बेटा, और फिर आपने करना लेस, ठीक है। चलो एक एक करके क्या कह रहा है बेटा अपने से, पहला पॉइंट ए तो हो गया अपना, B point, cheque had been issued for rupees five thousand out of which cheque worth rupees four thousand only were presented for payment. अभी देखो चेक एक नहीं होगा, वो दो तीन चेक होंगे, टोटल आपने चेक जो थे वो इश्यू करे, इसको अच्छे समझना थोड़ा सा।
टोटल जो चेक इशू करे पांच हजार रुपए के, तो मैंने पांच हजार रुपए कैश बुक में कम करा। चेक इशू करे मतलब किसी को दिया आपने, बोले मेरे अकाउंट से पैसे ले लो, तो हमने चेक इशू करे, उसी वक्त एंट्री पास करते हमने हमारे बैंक अकाउंट में कैश बुक में जो अकाउंट मेंटेन करे बैंक का बैंक कॉलम, उसको हमने कम कर दी, तो कैश बुक में हमने पांच हजार रुपए से कम करे। लेकिन जो हमने चेक इशू करे थे पांच हजार रुपए के, उसमें से सिर्फ चार हजार रुपए के ही प्रेजेंट हुए, तो एक चेक नहीं हुआ, एक से ज्यादा अलग अलग होंगे, टोटल चेक वो पांच हजार के होंगे। तो मैंने चेक जो इशू करा पांच हजार के, तो मैंने कैश बुक में पांच हजार से कम किया, पांच हजार से कम किया, लेकिन जिसको चेक दिए पांच हजार के ऑल टुगेदर, उसने बैंक में प्रेजेंट चार हजार के किया, मतलब बैंक ने हमको चार हजार से ही कम करा। बैंक ने कितने से कम किया बेटा? चार हजार। हमने पांच हजार से कम किए और कैश बुक में पांच हजार से कम किए, पासबुक में चार हजार से कम किए। ऐसा क्यों? क्योंकि पांच हजार में से चार, चार हजार के ही चेक हुए। किसी के दिमाग में आ रहा होगा सर एक चेक ऐसा कर, एक चेक नहीं होगा, दो तीन चेक होंगे अलग अलग अमाउंट के, मिला के टोटल पांच हजार होंगे। तो उसमें से उसने चार हजार के चेक बैंक में प्रेजेंट करा, एक हजार का नहीं करा। तो पांच हजार रुपए से मैंने कैश बुक में कम किया, लेकिन बैंक ने चार हजार से ही कम किया। बैंक ने कितने से कम किया बेटा? चार हजार से ही कम किया। बैंक ने कितने से किया? चार हजार से ही कम किया। अब मेरे को बताओ, हमने पांच से कम किए, बैंक ने चार से कम किया, तो हमें डिफरेंस है अभी कितने का डिफरेंस है? एक हजार रुपए का, क्योंकि मैंने पांच से कम किया, बैंक ने चार से कम किया, एक हजार का डिफरेंस है। हमेशा ये कैश बुक को पासबुक से मिलना है। अब हमने पांच से कम किए, बैंक चार से ही कम किया, पूरा पांच से कम नहीं किया, तो अभी भी एक हजार का डिफरेंस है। अब बताओ, मैंने पांच से कम किया, बैंक ने चार से कम किया, अभी भी एक हजार का डिफरेंस है। ये कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है। बताओ बच्चों क्या करना पड़ेगा? इंक्रीज के डिक्रीज? हमेशा कैश बुक को मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है। इंक्रीज के डिक्रीज? इंक्रीज करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। ऊपर में देखो बेटा आप यहाँ पे क्या रूल है इंक्रीज का। इंक्रीज को क्या करना है बेटा, अपने को ऐड करना है। तो अब ऐड वाले इसमें लिखो cheque issued, cheque issued but not yet presented, but not yet presented, presented in bank. अब बेटा मेरे को बताओ हमने कितने के चेक इशू करे? हमने चेक इशू करे थे पांच हजार रुपए के, लेकिन चार हजार के उसने प्रेजेंट कर दिया बेटा, एक हजार की प्रेजेंट नहीं किया। तो आप यहां पे लिखोगे बेटा एक हजार ही, पांच हजार गलती से मत लिखना। पांच हजार के हमने, हमने पांच से किए, उसने चार से ही कम किया, तो एक हजार के प्रेजेंट नहीं हुए। तो कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है। बोलो बच्चों इंक्रीज के डिक्रीज? इंक्रीज, इंक्रीज करेंगे तो आप क्या करोगे? ऐड। ठीक है, इसको लिखेंगे बेटा आप यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट इस पे आएंगे बेटा, अच्छे से एक एक सेंटेंस, थोड़ा सा बड़ा सेंटेंस दिख रहा है। Cheque worth rupees thousand four hundred were deposited in the bank on twenty of December twenty twenty but had not been credited by the bank in. अच्छा वो दो आइटम है, ठीक है बेटा, दो अलग अलग ट्रांजेक्शन सी में दिए। तो पहले अपन इतने की बात करो, ये वाले इसकी, ठीक है, इसकी बात करो। मैं वही कहा कि इतना लंबा सेंटेंस दिया है वो, अच्छा इतना पहले बात करो, ठीक है। अब मेरी बात समझना, हमने बैंक में चौदह सौ रुपए से डिपॉजिट करे, जमा कराए, जमा कराए अट्ठाईस दिसंबर को, लेकिन बैंक ने क्रेडिट नहीं किया, मतलब बैंक ने हमारे अकाउंट में अभी तक के जमा नहीं कराए। क्यों? क्योंकि हम डिपॉजिट करते चेक, फिर कल सिखाया था आपको, फिर वो दूसरे बैंक जिसने हमको इशू किया था चेक उसके बैंक में जाता, उसके अकाउंट से कट के हमारे इसमें आता, फिर हमारे अकाउंट को बैंक बढ़ाती है, क्रेडिट करती है, ठीक है। अब क्या हुआ बेटा, यहाँ पे मेरी बात ध्यान से सुनेंगे आप। अब क्या होगा यहाँ पे कि यहाँ पर मैंने कहा बेटा कि यहाँ पे हमने जमा कराए थे तो कैश बुक में क्या कर, हमने जमा कराए थे तो कैश बुक में हमने चौदह सौ रुपए से बढ़ा दिए, चौदह सौ रुपए से बढ़ा दिए, लेकिन क्या बैंक ने जमा करा था? बैंक ने बढ़ाया क्या? नहीं बढ़ाया बैंक ने, हमने बढ़ा दिया, हम कैश बुक है बेटा, हमने चौदह सौ बढ़ाया, बैंक ने बढ़ाया क्या बेटा? नहीं, बैंक ने बढ़ाया नहीं। अब हमको बैंक से मिलना है, बैंक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, बोलो इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज। ऊपर रूल देखो बेटा, डिक्रीज के लिए क्या करना रहेगा हमको, लेस। तो जाएँगे आप यहाँ पे, आप यहां पर लिखो बेटा cheque deposited, cheque deposited, cheque deposited but not yet, but not yet, but yet, but not yet recorded by bank, but not yet, uh, realize भी लिख सकते, बट और not yet realize मतलब बैंक में अभी तक वो आया नहीं है, जमा नहीं हुआ पैसा, बट not yet realized, और और ऐसे लिखते recorded at bank, recorded by bank, but not yet recorded by bank. Okay, कितना अमाउंट है बेटा? Thousand four hundred, thousand four. Okay, अब उसके बाद देखो और कुछ भी कह रहा है हमसे उसी इसमें क्वेश्चन में, वो कहता है हमसे कि in addition to this one cheque for rupees five hundred was entered in the cash book on thirty December twenty twenty but was banked on third of January twenty twenty one. बस मीनिंग निकालना आना चाहिए, अच्छे से पढ़ो उसको, दो चार बार पढ़ो जब तक मीनिंग नहीं आता कि भाई हमने एक चेक जमा नहीं, जमा नहीं, हमने एक चेक को क्या करे बेटा, पांच सौ रुपए का चेक था जो कि एंटर्ड करे कैश बुक में, मगर एक्चुअल में उसको जमा कराए थे बैंक में तीन तारीख को। तो कभी कभी होता है वो चेक आ गया, गलती तो की, अभी चेक आ गया तीन तारीख को जमा कराया आपने, तो आपने तीन तारीख को करना था, आपने कैश बुक में उसको कब लिख दिए बेटा, यहाँ तारीख भी दी आपने उसको तीस दिसंबर को ही दी। तो हमने कैश बुक में एंटर्ड करे है ना, one cheque of rupees in addition, एक चेक था पांच सौ रुपए का एंटर्ड करे कैश बुक में, कब कैश बुक में, तीस दिसंबर को बेटा। लेकिन एक्चुअल में वो बैंक एक्चुअल में जमा कब कराया बेटा अपन ने, थर्ड ऑफ जनवरी को उसको अपन ने कराया बेटा, ठीक है। कितने रुपए का है, पांच सौ रुपए का, ध्यान से ना, हमने जमा करा दिए बेटा, हमने जमा करा, सॉरी हमने अपने कैश बुक में लिख लिए, जमा तो उसको अपने तीन को करा, हमने जमा करा दिए, तो हमने सॉरी कैश बुक में लिख दिए, हमने एंटर्ड इन कैश बुक कब करे, तीस दिसंबर को, तो हमने कैश बुक को पांच सौ रुपए से बढ़ा दिए, कैश बुक को पांच सौ रुपए से हमने बढ़ा दिए बेटा। तो कैश बुक को पांच सौ रुपए से बढ़ा दिए, बढ़ा दिए, लेकिन बैंक ने नहीं बढ़ाया। Bank on third of January, sir हम तो बीआरएस बना रहे थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर का, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को तो डिफरेंस था सर, उसने तो तीन जनवरी को रिकॉर्ड करा बैंक ने, लेकिन हमने तीस दिसंबर को ही कर दिए एंटर्ड, हमने कर दिए कैश बुक को बढ़ा दिए, लेकिन बैंक ने कब करा, थर्ड ऑफ जनवरी को, हम बीआरएस बना रहे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो डिफरेंस आएगा। हमने बोले हम ऊपर आ गए, हमें बैंक से मिलना है, बैंक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज के डिक्रीज, बोलो बोलो, कैश बुक को पासबुक से हमेशा मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, डिक्रीज करना पड़ेगा ना, कैश बुक को मिलना है, डिक्रीज। तो ऊपर देखो बेटा, ऊपर देखो, यहाँ पे ऊपर देखो, डिक्रीज को क्या करना है हमको, लेस। तो यहाँ पर आप लिखोगे, आप लेस में हम लिखेंगे फाइव हंड्रेड रुपीज बेटा। तो आप वहां पे लिखोगे cheque received, cheque received and entered in cash book. Cash book में तो अपन ने लिख लिए, but but not yet, not yet deposited in bank. अब आप बोलेंगे सर क्यों ऐसा नॉट डिपो, वो तीन तारीख को डिपॉजिट हुआ, अपन ने किसकी बात करें, इकतीस दिसंबर की बात कर रहे हैं ना बेटा, अभी तो नहीं हुआ ना इस तारीख को। कितने से, पांच सौ से। मैं पहले ही कह रहा हूं बेटा, एकदम से नहीं होगा, चार पांच क्वेश्चन जब ऐसे प्रैक्टिस कर लोगे आप इंक्रीज डिक्रीज से, फटाफट जितने भी एडवांस हो आप कर लोगे, ठीक है। बस पेशेंस रखना, आराम से एक एक पॉइंट को देखना है अपने, ठीक है। अब उसके बाद आगे आओ बेटा, उसके बाद डी वाला पॉइंट हमसे क्या कहता है बेटा उसको समझेंगे। A cheque from Suzanne for rupees 400 was deposited in the bank on 26th of December 2020 but was dishonored and advice was received on 2nd of January 2021। मतलब 31 दिसंबर के बाद हुआ, 31 दिसंबर को डिफरेंस आएगा। अब हमने एक चेक था उसको डिपॉजिट करे बेटा, चार सौ रुपए का चेक था, हमने डिपॉजिट करे, चार सौ रुपए का चेक हमने बैंक अकाउंट को बढ़ा दिया, हमारे, हमारे बुक्स में जो बैंक कैश बुक में जो बैंक कॉलम था उसको हमने बढ़ा दिए, चेक को डिपॉजिट करे, जमा कराए, तो हमने बढ़ा दिए बेटा, कितने से, चार सौ रुपए से बढ़ा दिए। लेकिन ये क्या हुआ, वो चेक तो डिसऑनर हो गया, बैंक ने हमें नहीं बढ़ाया, नहीं बढ़ाया, डिसऑनर हो गया। अब हमको पता नहीं, हमको बाद में पता चला थर्टी फर्स्ट दिसंबर को डिफरेंस है। अब ये कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, अरे बोलो बच्चों इंक्रीज के डिक्रीज, हमें करना पड़ेगा डिक्रीज, डिक्रीज करना पड़ेगा। डिक्रीज के लिए क्या कह रहा है बेटा हमको, डिक्रीज के लिए लेस, तो आप यहां पे लिख लो, यहां पे आप लिख लो cheque deposited, and dishonoured, cheque deposit and dishonoured कितना था बेटा? चार सौ रुपए लेस। ओके, नेक्स्ट आइटम पे हम आते हैं। क्या कह रहे हैं हमसे नेक्स्ट आइटम बेटा? ठीक है, passbook shows bank charges rupees two twenty debited by bank. Debited by bank का मतलब होता है बैंक ने हमारे अकाउंट को कम कर दी, हमारे अकाउंट को कम कर दी, और बैंक जब क्रेडिट कर, कर, कर दी, ठीक है, बैंक ने हमारे अकाउंट को कम कर दी, ठीक है। अब क्या होता है बेटा, क्रेडिट जब बैंक करता है हमारे अकाउंट को बढ़ाता है, जब डेबिट वो करता है हमारे अकाउंट को क्या करता है, कम करता है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, passbook shows bank charges rupees twenty debited by the bank. Passbook ने बैंक चार्जेस लगा दिया, तो पासबुक ने बीस रुपए से कम कर दिया हमारे अकाउंट को, ठीक है। हमने तो नहीं करे, हमको बैंक से मिलना है, हमेशा हमको मिलना है, हमको बैंक से मिलना है। बोलो इंक्रीज के डिक्रीज, ये बैंक है, सॉरी ये हम है, कैश बुक, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, डिक्रीज का रूल क्या है बेटा वहां पे अभी लेस, तो यहाँ पे लेस कर दो आप, लेस कॉलम में लिख दो बेटा bank charges charged by bank, charged by bank कितना ट्वेंटी। ओके, अब आते हैं हम नेक्स्ट आइटम पे। क्या कह रहा है बेटा नेक्स्ट आइटम हमसे, One of the debtors deposited a sum of rupees 500 in the bank account of the firm on 20th of December, but the intimation in this respect was received from the bank on 2nd of January 2021. अब कोई था बेटा जिसने बैंक में पैसा जमा करा दिया, कोई हमारे कस्टमर ने, तो उसने डायरेक्टली डिपॉजिट करा, तो बैंक में जमा कराया, तो बैंक मतलब पासबुक, तो बैंक ने हमको पाँच सौ रुपये से बढ़ा लिया बेटा, पाँच सौ रुपये से क्या करा बैंक ने हमको बढ़ा लिया, हमने तो नहीं बढ़ाया, हमको सेकेंड जनवरी को पता चला, मगर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को डिफरेंस था, हमने नहीं बढ़ा, बैंक ने बढ़ा लिया पाँच सौ से। हमको बैंक से मिलना है, हमें बैंक से मिलना है, क्या करूं, इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज, हमें बैंक से मिलना है, ये अपन हमें बैंक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज, इंक्रीज बेटा, इंक्रीज के लिए क्या करना है अपने को, ऐड, ठीक है। तो यहाँ पे लिखो आप, यहाँ पे लिखेंगे cheque directly deposited in bank by customer by customer. Okay, अपन ने थर्टी फर्स्ट दिसंबर को कैश बुक में नहीं लिखे थे, आप लिख सकते हो, but not yet entered in cash book, ठीक है, but not yet entered in cash book, ठीक है। कितना अमाउंट है बेटा? पाँच सौ रुपये। अब खत्म हो गए। अब बोलेंगे सर एक और आइटम है ना, वो उसने पासबुक के हिसाब से बैलेंस दिया, मैं उस पर बात करता हूँ। पहले आप ऐड करो हज़ार और पाँच सौ, कितना हो गया बेटा? थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लेस वाले चौदह सौ और पाँच सौ, उन्नीस सौ और चार सौ, तेईस सौ और बीस, टू थ्री टू जीरो। करो इसको, बताओ कितना आ रहा है। छः हज़ार, छः हज़ार प्लस पंद्रह सौ माइनस टू थ्री टू जीरो, ये आ रहा है आपका five one eight zero, five one eight zero. तो हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट क्या था बेटा? Debit balance as per cash book, हमको उससे लेना था, तो पासबुक बोलेगा credit balance, credit balance as per passbook. हमको बैंक से लेना है तो बैंक को हमको देना है बेटा, तो credit balance as per passbook बेटा, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनेंगे, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं मुझे छह हजार लेना है, बैंक कहता है उसे हमें फाइव वन एट जीरो देना है, तो मैं कह रहा हूं इतना लेना है, वो कह रहा है इतना देना है बेटा, मैं कह रहा हूं इतना लेना है, वो कह रहा है इतना देना है, मगर छह हजार है वो फाइव वन एट जीरो दे रहा है, तो ये इन वजह से डिफरेंस आ रहा है, इसकी इन वजहों से डिफरेंस आ रहा है, तो उसको हमने रिकंसाइल करें, ये कॉजेस है, ठीक है। अब देखो बेटा स्टार्टिंग पॉइंट के डेबिट क्रेडिट से अगर मैं बताऊं आपको, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, डेबिट है कि क्रेडिट है? Debit balance as per cash book है, ये डेबिट है। तो डेबिट में आप ऐड कब करते हो, जब आप उसको डेबिट डेबिट ऐड होता है, तो ये सारे आइटम क्या है बेटा आपके डेबिट वाले, और ये आइटम को क्या, अगर आप डेबिट क्रेडिट, आप लिखना नहीं है ऐसा डेबिट क्रेडिट, समझाने का हम लिख रहे बेटा, एग्जाम में मत लिख के आ जाना ऐसा डेबिट क्रेडिट, ग्रीन इंक से जो मैं लिखा हूँ। तो आप डेबिट जो आइटम आप ऐड ऐड डेबिट डेबिट क्या होता है ऐड, तो ये आपने ये डेबिट करे बेटा और ये डेबिट करे, इसलिए ऐड है, ये डेबिट और ये क्रेडिट, ये ओपनिंग डेबिट और ये क्रेडिट, तो ये क्या है बेटा, ठीक है। तो हमारा बैलेंस इस पर पासबुक है, तो सिंपल। सो आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तीन चार क्वेश्चन, और उसके बाद यूज टू हो जाएंगे और फिर आप ऐसा आराम से कर लोगे। लोग इसको रटे जाते रटे जाते, ये टेबल रटे जाते, कुछ है ही नहीं, उसको देखना भी नहीं अभी, मैं तो बोलता हूँ देखो भी मत उसको अभी, जब चैप्टर हो जाएगा ना, जब आप उसको चेक करना बराबर है क्या, फिर आप खुद ही बता देंगे अच्छा ये ऐसा है, ऐसा है, ऐसा ऐसा, ऐसा करके बता देंगे, ठीक है बेटा। अब एक आज दो ही क्वेश्चन, अभी एक होमवर्क आपको देना चाह रहा हूं मैं। अब मैं क्वेश्चन नंबर एक सिंपल सा उसको मैं डिस्कस भी यहीं कर लेता हूँ बेटा। एक जो आपको आज होमवर्क देना मैं चाह रहा हूँ, ये तो क्लास के क्वेश्चन है हमारा जो हुआ आज, प्रैक्टिस ड्रिल का मैं बात कर रहा हूँ बेटा। प्रैक्टिस ड्रिल में आज आप पहले करेंगे question number two, question number two is homework.
आज एक ही होमवर्क है, ठीक है। देखो क्या कह रहा है, CA Foundation नवंबर 18 के एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, 10 मार्क का पूछता है इंस्टीट्यूट। देखो, prepare a bank reconciliation statement from the following particular as on 31 March 2018 बेटा। अब पहला पॉइंट क्या करे, debit balance as per, as per bank column of cash book. तो डेबिट बैलेंस किसके हिसाब से बेटा, कैश बुक के हिसाब से। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, ये आपको दिया debit balance as per cash book starting point, cash book, ठीक है। इंक्रीज डिक्रीज, क्या इंक्रीज डिक्रीज का बेटा, ये ऐड और ये लेस, इस चीज को ख्याल रखना, बस सिंपल है। तो यहाँ पे देखो इसने debit balance as per cash book ये उसने लिख दिया बेटा यहाँ पे। अब पहला पॉइंट कहता है कि cheque issued to creditor but not yet presented to the bank for payment, ये आप कर लोगे, सिखाया आपको। चेक इशूड करे तो क्या हुआ बेटा, यहाँ पे हमने कैश बुक में क्या करे, हमने कम करे, बैंक ने नहीं करा बेटा, हमने इशू करे, प्रेजेंट ही नहीं तो बैंक कैसे कम करेगा। अब इसको मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो हम क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज। इंक्रीज का ऊपर में देख लो बेटा क्या रूल है, ऐड, तो आप इसको ऐड करोगे, यहाँ पे देखो ऐड इसमें लिखा 3,60,000, इसको ऐड करेंगे, ठीक है। Dividend received, dividend received by the bank but not entered in the cash book. Dividend received, passbook ने बढ़ा दिया बेटा, पासबुक ने बढ़ा दिया, डिविडेंड रिसीव पासबुक ने क्या करा, बढ़ा दिया बेटा। अब हमने तो नहीं बढ़ाया डिविडेंड, उससे रिसीव होता है, हम बैंक ने बढ़ा दिया, हमने नहीं बढ़ा, हमको बैंक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो इंक्रीज करना पड़ेगा। इंक्रीज ऊपर देखो क्या लिखा, ऐड, तो इसको ऐड करेंगे 2,50,000, ठीक है। Interest allowed by the bank, interest क्या करा बेटा बैंक ने, अलाउड बाय द बैंक। अब interest allowed by the bank 6250, तो इस-, इसने क्या करा, उसने इंटरेस्ट अलाउ किया तो उसने हमको बढ़ा दिया, क्या किया उसने हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया। एक सेकेंड, यस, हाँ, अलाउड किया, अलाउड करा मतलब बेटा उसने हमारे अकाउंट को बढ़ा दिया बेटा, ठीक है। अब उसने हमारे अकाउंट को बढ़ाया, अलाउड किया, उसने हमको दिया तो पा-, बैंक ने बढ़ा दिया, हमने नहीं बढ़ाया बेटा, हमने नहीं बढ़ाया अभी, हमको उससे मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, कैश बुक को पासबुक से मिलना है, तो क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज। इंक्रीज के लिए क्या बोला, ऐड, तो इसको भी हम ऐड करेंगे तो देखो 6250, ठीक है बेटा। अब आपने अच्छा वैसे ही डी-, वैसे आज जो क्वेश्चन करा है वैसे ही आप, आप भी कर सकते हो बेटा, मैं बता रहा हूँ, लेकिन आप भी कर सकते हो। चेक डिपॉजिटेड वाला, बैंक चार्जेस वाला, ये आज ही करे ना क्वेश्चन, ये आप भी कर सकते हो। अच्छा हाउस टैक्स, ऐसी क्वेश्चन तो आज करे बेटा अपन ने, ठीक है, लेकिन ये आपका एग्जामिनेशन का क्वेश्चन था, अपन ने आरटीपी कर आई। ओहो ये तो सेम क्वेश्चन है कि जस्ट 1 मिनट, आप बोलोगे सर ये तो सेम क्वेश्चन हो गया या सेम क्वेश्चन हो गया, तो होमवर्क तो भी कर लेना आपने, अब आप ही करना है तो क्लास में ही करा मेरा ध्यान, ठीक है। लेकिन ये आपका पूछा है बेटा एग्जाम में, देखो नवंबर 18 में ये क्वेश्चन आया एग्जामिनेशन में, और ये जो अपन ने करी ये आरटीपी का था, ये आरटीपी का, तो सेम क्वेश्चन आरटीपी 20 का और उसका था। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मगर होमवर्क सेक्शन में तो आप करना, सेम क्वेश्चन, अमाउंट भी सेम है, ठीक है, मगर आपने इसके बाद कर लेना, ठीक है। चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना एक homework, even though similar question हमने क्लास में करे वो आपको करना रहेगा बेटा, मगर ये आरटीपी का वो एग्जाम में आएगा, 10 मार्क का आता है एग्जाम में, है ना। तब आपको थोड़ा सा बस हम लोग को ये जो हम जो तरीका बता उस तरीके से करना है, कुछ आपको याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लोग रट्टा मारते रहते, कुछ भी नहीं करना है, बस ये कैश बुक और पासबुक का खेल है, इसी को बस हमको देखना है कि क्या कम ज़्यादा हुआ और उसको एक प्लेटफॉर्म पे एक जैसा लाना है। तो कैश बुक को क्या करना है, इंक्रीज के डिक्रीज, बस वो करना है और इसके हिसाब से हम सॉल्व करते जाएंगे और ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।